हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? तो यार आज हम one of the most important topic पढ़ने वाले हैं, Time and Space complexity. ये आपको हर interview round, even coding round में पूछा जाएगा। और ये टॉपिक ऐसा है जिसको अगर आप एक बार समझ गए फिर आपको इसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आज हम इसके बारे में जानेंगे और उसके साथ बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे ताकि इस टॉपिक को हमें दोबारा ना पढ़ना पड़े। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। अब यहां पे हम पहले एक गेम खेलते हैं। मैं अगर आपसे पूछूं इन जनरल आपको क्या लगता है कि Time complexity क्या होता है, मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो भैया I think time complexity होता है total time taken by algorithm. मैं कहा चलो बात तो सही है कि time complexity equal to total time taken by algorithm. मैंने कहा एक स्टेप बैक लेते हैं अपन लोग और पूछते हैं कि Time complexity की जरूरत ही क्यों पड़ी। भैया Time complexity की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि एक क्वेश्चन को हम मल्टीपल अप्रोच से सॉल्व कर सकते हैं। अब कौन सी अप्रोच सबसे बढ़िया है उसी अप्रोच से हम सॉल्व करेंगे। मैंने कहा बात सही है यार। मैंने कहा आज तो तुम बहुत तेजी से दिमाग लगा रहे हो, तो एक काम करते हैं, इसको लिख देते हैं। यहां पे आपके पास कुछ प्रॉब्लम होगी है ना, प्रॉब्लम होगी कोई, उसका मैं कुछ सॉल्यूशन लिखूंगा। सॉल्यूशन, हाँ भैया सॉल्यूशन। अब इसके मल्टीपल सॉल्यूशन हो सकते हैं। एक एल्गोरिथम आपका A1 हो गया, एक आपका A2 हो गया, बहुत सारी तरीके से मैं उसको सॉल्व कर सकता हूं, A3 और A4 इस टाइप से। अब इनमें से जितनी भी एल्गोरिथम मैंने लिखी है किसको मुझे सेलेक्ट करना चाहिए, चूज करना चाहिए? अगर मैं आपको पूछूं भैया उसको चूज करेंगे जो सबसे बढ़िया होगी। तो मैंने कहा बढ़िया किसको बोलूंगा मैं? भैया जो सबसे कम टाइम लेगी, सबसे कम टाइम। और मैंने बोला कौन सबसे कम टाइम लेगी? भैया उसको हम सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे कि कौन कितने सेकंड में एग्जीक्यूट हो रही है, और जो सबसे कम सेकंड में हुई एग्जीक्यूट उस एल्गोरिथम की ओर हम जाएंगे। मैंने कहा अच्छा चलो ये भी मान लेते हैं आप कह रहे तो। तो अगर ये पांच सेकंड ले रही है और ये अगर दस सेकंड ले रही है तो मैं बोल दूंगा कि भैया ये एल्गोरिथम बढ़िया है इससे। हाँ जी भैया, तब हम A1 को चुनेंगे, किसके मुकाबले? A2 को। तो मैंने कहा एक काम करते हैं, ये जो हम सेकंड निकाल रहे हैं ये निकाल कैसे रहे होंगे? भैया मेरे पास कुछ एल्गोरिथम होगा, उसको मैंने अपने कंपाइलर में रन किया होगा और जितना टाइम उसने एग्जीक्यूट होने में लगाया होगा वैसे करके हमने इसको निकाला होगा। मैंने कहा अच्छा चलो उसको भी देख लेते हैं। मान लो मेरे पास कंप्यूटर है, ठीक, मान लो पहले हम एक एल्गोरिथम लिख लेते हैं, किस एल्गोरिथम के लिए हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। मान लो सम ऑफ एन नंबर, ठीक, ये मेरी प्रॉब्लम है। ठीक, अब इसका जो सॉल्यूशन है, मान लो ये मैंने ऐसे करके सॉल्व किया है, i equal to one से i less than equal to n, i plus plus, और सम निकालना है तो sum plus equal to i, ये मैंने सूडो code इसका लिख दिया, ये मैं कर रहा हूं। हाँ, तो भैया इसको किसी कंप्यूटर को दे दीजिए, जितने सेकंड में वो रिजल्ट निकालेगा वो मेरा आंसर हो जाएगा। मैंने कहा चलो वो भी कर लेते हैं। मैंने कहा एक काम करते हैं, एक ओल्ड कंप्यूटर ले लेता हूं, एक बिल्कुल न्यू ले लेता हूं, लेटेस्ट। ओल्ड मतलब कोई बाबा उनके जमाने का, न्यू मतलब मैकबुक वगैरह जो आजकल लेटेस्ट चल रहे हैं। हाँ, मैंने कहा मैं इसको दे देता हूं, मैं इसको बोलता हूं कि पहले 1000 नंबर का सम निकाल के दिखा दे। ओके, और न्यू कंप्यूटर को भी मैंने वही कहा कि तू भी 1000 नंबर का सम निकाल के मुझे बता दे। हाँ भैया, तो ऐसा हो सकता है कि इसको 2 सेकंड लगे हों, हो सकता है, है ना, और इसको 1 सेकंड लगा हो, अगर मैं कॉमन सेंस की बात करूं, क्योंकि लेटेस्ट है तो कोई भी चीज को वो जल्दी एग्जीक्यूट कर सकता है। क्यों? इसके पास बेटर रैम है, बेटर प्रोसेसर है, इसके पास जो रैम है वो कम है, मान लो 1-2 जीबी होगी, और प्रोसेसर कोई पुराना होगा, तो इसलिए इसने जल्दी काम कर दिया। यही है, हाँ भैया यही है। तो मैंने कहा अगर ये एल्गोरिथम मुझे 2 सेकंड और इस वाले कंप्यूटर पे 1 सेकंड में रिजल्ट लाके दे रही है, तो मैं कैसे बोल सकता हूं कि इस एल्गोरिथम को एग्जीक्यूट होने में कितना टाइम लगेगा, कैसे बोलूंगा? अब अगर मैं इस नंबर को ही अगर 1 लाख कर दूं, 1 लाख, तो तब इन्हें कितना टाइम लगेगा, तब इन्हें कितना टाइम लगेगा, मे बी अप्रॉक्स 200 सेकंड और इसको 100 सेकंड। ओके, तो मैं जो एल्गोरिथम मुझे दी थी, क्या मैं उसको देख के ये बोल दूं कि भाई तुझे कितने सेकंड में तो एग्जीक्यूट होगी? मैंने जब इनपुट 100 दिया तो इसने 2 सेकंड में रिजल्ट दिया, जब ये इतना बड़ा दिया तो इसने 200 सेकंड में दिया। तो इसको मैं बोलूंगा क्या कि तू कितने टाइम में एग्जीक्यूट हो रही है? मल्टीपल आंसर यहां पे भी आ रहे हैं, मल्टीपल आंसर यहां पे भी आ रहे हैं। और इससे मुझे एक चीज तो पता चल गई, क्या पता चल गई कि भाई इसको तो मैं सेकंड में कैलकुलेट नहीं कर सकता, क्योंकि मल्टीपल मेरे आंसर्स आ रहे हैं हर बार, आ रहे ही नहीं आ रहे? हाँ भैया आ रहे। तो मैं बोल सकता हूँ ये एल्गोरिथम सेकंड में तो कैलकुलेट नहीं कर पाऊंगा मैं कभी भी, क्योंकि बार बार अलग अलग टाइप का मेरा रिजल्ट आ रहा है। हाँ भैया ये तो मैं कह सकता हूं श्योर श्योर। तो भैया एक काम कर लेते हैं, हम इसको एक ही मशीन में रन कराएं। क्यों मैं चाह रहा हूं कि अलग अलग मशीन में रन कराऊं? एक मशीन बना लेते हैं आइडियल सी, और उसी में हम किसी भी एल्गोरिथम को रन कराएंगे और जो टाइम आएगा उससे मैं कैलकुलेट कर लूंगा, जितना भी सेकंड में आएगा, हम वो भी तो कर सकते हैं। मैंने कहा अभी तो मैंने वही तो करा था कि जब मैंने इनपुट 1000 दिया तो उसने 2 सेकंड में रिजल्ट दिया, जब मैंने कहा 1 लाख नंबर को करो तब उसने 200 सेकंड में करा। भैया आप इतने श्योर कैसे हो कि इसके लिए ये इतना आंसर आएगा, इसके लिए इतना आएगा? मैंने कहा आपसे मैंने पहले भी बोला था कंप्यूटर एक मजदूर है। क्या है? मजदूर है। जैसे हम सोचते हैं वैसे ही वो भी सोचता है। अगर मैं वन से लेके वन थाउजेंड का सम कर रहा हूं तो मैं one plus two plus three plus four करके ही कर रहा हूं, है ना, कर रहा हूं, मुझे कुछ टाइम लगेगा, मे बी मुझे आधा घंटा लग जाए। और अगर मैं वन लाख तक का सम करूंगा तो मे बी मुझे तीन चार दिन लग जाए, क्योंकि मुझे वहां तक जाना है पूरा हर एक नंबर को ऐड करते हुए। तो सेम इसके साथ भी होता है कि वन टू थ्री फोर ऐड कर रहा है तो इसको टाइम लगेगा वन थाउजेंड तक करने का। जब मैं उसको वन थाउजेंड से वन लाख तक का बोलूंगा तो वो भी तो कुछ टाइम लेगा ना, है ना। तो सेम मशीन में भी हम ये काम नहीं कर सकते। और एक और चीज, अगर आप इसको मान लो आपने वन लाख नंबर दिया और आप दोबारा इसको वन लाख देते हो तो हो सकता है ये वन नाइनटी सेकंड दे दे या टू हंड्रेड टेन सेकंड में रिजल्ट दे दे, कुछ भी दे सकता है। ऐसा क्यों? मैंने कहा जो इसकी बैकग्राउंड में जो बाकी प्रोसेस चल रही है वो भी बहुत मैटर करती है। मतलब भैया बैकग्राउंड में प्रोसेस चल रही है। मैंने कहा आप सबने पबजी खेला होगा या फिर Youtube तो सभी चलाते होंगे यार, हाँ Youtube चलाते भैया। मैंने कहा जब आपके फोन में बहुत सारी ऐप खुली हुई रहती है और तब आप Youtube ओपन करने की सोचते हो तो फोन थोड़ा हैंग तो नहीं होता, हैंग हो जाता, थोड़ा स्लो चलने लग जाता है। क्यों हो रहा है? क्यों हो रहा है? क्योंकि जो कंप्यूटर की रिसोर्सेस हैं वो बाकी ऐप भी यूज कर रही है। ऐसे यहां पे भी हो सकता है कि जो इसकी रिसोर्सेस है बाकी कोई ऐप बैकग्राउंड में चल रही हो या सिस्टम की कुछ चल रही हो वो यूज कर रही हो, इसलिए सेम उसके लिए इनपुट के लिए मेरे पास वेरिड रिजल्ट आ सकते हैं। अब मैं यहां पे कंफर्म कह सकता हूं कि भैया सेकंड में तो निकल ही नहीं सकता आंसर। तो यहां से क्या मैं एक लाइन कंफर्म कह दूं कि time complexity not equal to time taken? हाँ भैया, तो यहां से हमने ये प्रूव कर दिया कि ये तो बराबर नहीं होते। क्लियर? हाँ, चमक रहा है अच्छे से? हाँ भैया, यहां तक चमका। तो भैया फिर कैसे कंपेयर करेंगे? मैं फिर कैसे बताऊंगा कि कौन सी एल्गोरिथम बढ़िया है जब मैं एक ही एल्गोरिथम के लिए फिगर आउट नहीं कर पा रहा कि वो कितने सेकंड में एग्जीक्यूट हो रही है, तो मैं बाकियों को कंपेयर कैसे कराऊंगा? कंपेयर कंपैरिजन होगा कैसे इनका? मैंने कहा बात तो सही है, मेन गोल मेरा कंपैरिजन का है ताकि मैं बता पाऊं कि बेस्ट कौन सी है। मैंने कहा मैं यहीं पे वापस आता हूं, यहीं पे वापस आता हूं। यहां पे मैंने एक चीज अगर हमने नोटिस करी हो, क्या नोटिस किया कि जब जब मैंने एन का साइज बढ़ाता गया तो मेरा जो टाइम निकल रहा था ये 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 चेंज हो रहा था, चेंज हो रहा था। ठीक, इनको ऑन एन एवरेज में इक्वल मान लेता हूं, ठीक, अप्रॉक्स बराबर ही है अगर मैं लार्जर पिक्चर की बात करूं। लेकिन जब एन इक्वल टू मेरा थाउजेंड था तो दो सेकंड, एक लाख में दो सौ सेकंड, एक करोड़ में मे बी दो हजार सेकंड। तो मैंने एक चीज गौर करी कि जो मेरी Time Complexity निकलने वाली है एक प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की, वो डिपेंड कर रही है मेरे इनपुट के साइज पे, जो मैं एन दे रहा हूं उस पर बहुत हद तक वो डिपेंड कर रही है। अब वो किस लेवल पे डिपेंड करेगी वो मुझे निकालना है। किस लेवल का मतलब वो एन पे डिपेंड हो सकती है, एन स्क्वायर पे हो सकती है, अब मे बी डिपेंड ही ना करे, ये भी पॉसिबल है कि कोई एल्गोरिथम आपने ऐसा करा कि वो डिपेंड ही ना करे। अब जैसे मैंने यहां पे देखा, यहां पे मुझे पता है मैंने ऐसे करके मैं सम को निकालता था। अगर मैं इसमें सिर्फ ऐसे करके सम ऑफ एन नंबर को कैलकुलेट कर देता, n into n plus one divided by two, अगर मैं सिर्फ इससे कैलकुलेट कर देता तो ऐसा भी हो सकता था कि जो इनपुट एन मैं ले रहा हूं उसमें वो उतना इस, उस लेवल पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है। मैं भले ही वन थाउजेंड दूं तो मे बी वन थाउजेंड के लिए वो जीरो पॉइंट टू मिली सेकेंड में दे दे, एक लाख के लिए भी zero point two five milli second में दे दे, तो मैं देख पा रहा हूं उस पर उस लेवल पे वो डिपेंड ही नहीं करता है। ये भी हो सकता है कि दोनों के लिए बराबर ही आए क्योंकि उसे मल्टीप्लीकेशन ही करना है, सिंपल सा। यहां तक क्लियर है? हाँ भैया यहां तक क्लियर है। तो मुझे यह भी पता चला कि जो मेरा इनपुट वाला एलिमेंट होने वाला है वो उस पर डिपेंड भी कर सकता है, ऐसा होता है इंडिपेंडेंट भी हो सकता है। तो मुझे निकालनी है उसकी डिपेंडेंसी। तो पहले हम यहां पे पढ़ते हैं Time Complexity की डेफिनेशन को कि it is the total time taken by an algorithm to run as a function of length of the input. भैया सब ऊपर से गया। मैंने कहा यह कह रहा है कि टोटल टाइम जितना भी वो टाइम लेगा कोई एक एल्गोरिथम एग्जीक्यूट होने में, वो डायरेक्टली डिपेंड करेगा to run as a function of the size of the input, जो इनपुट का आपका साइज होगा, जो हमने एन देखा था, ठीक, हाँ, उसमें वो डिपेंड कर रहा है। अब कुछ में वो डिपेंडेंसी कितनी होगी, किसी में किस लेवल पे होगी, किसी में होगी नहीं, वो हमको देखना है। चमक रहा है? हाँ भैया चमक रहा है। यहां से मुझे सेंस बन रहा है कि मैं कंपैरिजन तो कर सकता हूं एन के टर्म पे। अगर मेरे पास कुछ एन होता है या फिर एन स्क्वायर या फिर वन की डिपेंड ही नहीं कर रहा है, इनके बेसिस में शायद मैं कंपैरिजन कर पाऊं। बस अभी मैं मोटा मोटा इनको समझाऊं, अभी मुझे ज्यादा इन डेप्थ पता नहीं चला। सही है? हाँ भैया। मैंने कहा एक काम करते हैं, ऐसे करके मैं इसको कराता हूं, ठीक। मान लो मैंने अपना इनपुट दिया दस, इसको ले लेते हैं एन इनपुट साइज, इसको ले लेते हैं टाइम, इधर भी सेम काम कर लेते हैं, इसको ले लेते हैं एन इनपुट साइज, इसको ले लेते हैं टाइम अपन लोग। क्लियर? हाँ भैया, ये तो मुझे क्लियर है। मैंने कहा अब इसमें एक ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं, प्लॉट करने की। भैया ग्राफ बनाने की जरूरत क्या है? मैंने कहा अभी रुको, मान लो मैंने 10 नंबर का मुझे सम निकालना है या 20 नंबर का निकालना है, 30, 40, 50 ऐसे करके। क्लियर? हाँ, मे बी इसके लिए 10 में आंसर निकल जाए, 20, 30, ये सेकंड में, ठीक है, 40, 50, सेम यहां पे 10, 20, 30, 40, 50, 10, 20, 30। भैया ये क्या कर रहे हो, खोपड़ी के ऊपर से जाने वाला है ऐसा लग रहा है। मैंने कहा नहीं जाएगा, अभी रुकिए। मैं कह रहा हूं ये मेरा लेटेस्ट, सॉरी ये मेरा ओल्ड कंप्यूटर है और ये मेरा न्यू कंप्यूटर है, न्यू वाला बिल्कुल लेटेस्ट, ठीक। ये जो है 10 इनपुट के लिए 10 सेकंड ले रहा है, 20 नंबर के लिए 20 सेकंड ले रहा है। तो ये इसको मैं ऐसे कर, कर सकता हूं ऐसे डॉट डॉट कि जब 20 इनपुट साइज होगा तो अप्रोक्स 20 सेकंड ले रहा है, 30 के लिए 30 सेकंड, 40 के लिए 40 सेकंड, 50 के लिए 50 सेकंड। और अगर मैं इसको ड्रॉ कर दूं तो एक स्ट्रेट लाइन बन रही है, और इसको अगर मैं थीटा बोल दूं, ठीक। यहां पे अगर मैं नए वाले की बात करूं तो 10 इनपुट के लिए मान मे बी वो 5 सेकंड ले रहा हो तो 5 यहां पे आ रहा हो, फिर 20 के लिए वो 10 सेकंड, 30 के लिए 15 सेकंड, 40 के लिए 20 सेकंड, 50 के लिए 25 सेकंड। और इसको भी मैं एक तरीके से ड्रॉ कर लेता हूं ऐसे करके। ये भी मेरा थीटा हो गया, ये भी मेरा थीटा हो गया। मैं देख पा रहा हूं कि दोनों अलग अलग टाइप के बना रहे हैं। अब अगर मैं इस टाइम और इस एन पे कुछ रिलेशनशिप निकालने की कोशिश करूं तो मैं कह सकता हूं कुछ अप्रॉक्स टाइप में कि जो टाइम होगा वो एन पे डिपेंड कर रहा होगा ऐसे, है ना। जब ये 10 सेकंड था, था तो ये 10 इनपुट, 20 सेकंड 20, तो मैं कह सकता हूं टाइम इक्वल टू एन, और सेम इसके लिए time equal to N by two, ऐसे करके मैं कुछ रिलेशन निकाल सकता हूं, निकाल सकता हूं time equal to N by two. एक मैथमेटिकल फंक्शन मैंने निकाल दिया ऐसे करके। तो हमने इसको कहा कि जब भी हम कंपैरिजन करेंगे एक मैथमेटिकल फंक्शन के वे में कंपेयर कर रहे होंगे। किसमें? एक मैथमेटिकल फंक्शन एन की टर्म में मैं कंपेयर करूंगा, क्योंकि मुझे बताओ एन पे डिपेंड है और एन कोई कांस्टेंट नंबर तो है नहीं कि मैं डायरेक्ट वैल्यू रख के पुट कर दूं, वो वेरिएबल है, हर किसी के लिए अलग अलग वैल्यू आएगी, कभी एन टेन हो सकता है, कभी हंड्रेड हो सकता है, कभी फाइव हंड्रेड हो सकता है। तो सीधा कंपेरिजन मुझे एक मैथमेटिकल फंक्शन के उसमें कंपेयर करना पड़ेगा। भैया बात बहुत हैवी कर दी आपने। मैंने कहा बात जितनी हैवी है ना, सॉल्यूशन आपको इससे इजी लगेंगे, ठीक। हाँ भैया, तो मैंने देखा ये टाइम है एन, उसके लिए एन बाई टू है, ठीक। मैं देख पा रहा हूं ये जो नंबर ये है लाइन, ये लीनियरली बढ़ रहा है और ये भी लीनियरली बढ़ रहा है।
एक लाइन में सीधा। क्लियर है? हाँ। तो मुझे सिर्फ इसमें यह देखना था कि ये किस वे में बढ़ रहा है, यहां भी लीनियर है, यहां भी लीनियर है, तो मतलब ये सेम ही कैटेगरी के एल्गोरिथम मेरे हुए। ठीक है, तो मैं कह सकता हूं ये n है, ये n by two same type के ही होंगे। ठीक, ये टू यहां पे कुछ भी एग्जिस्टेंस नहीं देगा, इसका मतलब भी मोटा मोटा n ही होगा। क्लियर है ये? क्लियर है, क्योंकि मैंने सेम एल्गोरिथम दोनों को दिया है, इसने अलग ग्राफ बनाया है, इसने अलग ग्राफ बनाया है थोड़ा, लेकिन जब मैंने देखा यार इनको ना एक पैटर्न फॉलो करना चाहिए, ये पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। कैसे पैटर्न फॉलो कर रहे हैं? दोनों लीनियर वे में बढ़ रहे हैं, लीनियर वे में बढ़ रहे हैं। क्लियर? अब ऐसा हो सकता है कि जब आप दूसरा बनाएं, ठीक, तो ऐसा हो सकता है कि ये एन स्क्वायर और ये टू एन स्क्वायर के फॉर्म में जाए, अगर कोई और एल्गोरिथम होगा तब मैं कह सकता हूं कि ये और ये इक्वल है। क्लियर? हाँ भैया चमक रहा है, हाँ भैया चमक रहा है। मुझे पता है ये एल्गोरिथम सेम है, एल्गोरिथम सेम है। ठीक, इसके लिए फॉर्मूला निकलता है एन, इसके लिए निकलता है एन बाई टू। मुझे पता है दोनों सेम ही है, तो दोनों का आंसर लगभग सेम ही आना चाहिए मैथमेटिकल फंक्शन में। तो यहां से मुझे एक चीज तो पता चल गई, जो ये कांस्टेंट वगैरह टर्म होती है इनकी कुछ एग्जिस्टेंस नहीं है। अगर मुझे देखना है इनके बीच में कैसा रिलेशन है, तो मैं कैसे वो रिलेशन को फाइंड कर पाऊंगा? मैं देख पा रहा हूं कि यहां पे ये लीनियरली बढ़ रहा है और वो भी लीनियरली बढ़ रहा है, दोनों सेम है। जब वो एक लीनियरली बढ़ेगा तो मैं बोलूंगा ये एक टाइप के एल्गोरिथम है। जब वो क्वाड्रेटिक वे में बढ़ेगा एन स्क्वायर, तो मैं बोलूंगा ये दूसरी कैटेगरी के। क्लियर? जब वो क्यूबिक बढ़ेगा, ऐसा भी हो सकता है क्यूबिक वे में बढ़े, ठीक, यह भी दिखाऊंगा आपको ये वाले क्वेश्चन कि कौन से वो क्वेश्चन होंगे। ठीक, लॉग के टाइप में भी बढ़ सकता है, लॉग एन टाइप में भी, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा आगे। यहां तक चमक रहा है, हाँ भैया यहां तक चमक रहा है। अब यहां तक मुझे पता चल गया कि मुझे इनको एन के टर्म पे ही कंपेयर कराना पड़ेगा। अब वो एन कुछ भी हो सकता है, ठीक है, कांस्टेंट भी हो सकता है कि डिपेंड ही ना करे, एन हो सकता है, एन स्क्वायर हो सकता है, एन क्यूब हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहां तक चमक रहा, हाँ भैया यहां तक मुझे अच्छे से चमक रहा है। अब इनमें बहुत सारी कुछ टर्मिनोलॉजीज होती है। यह होता है कि मेरा कोई एल्गोरिथम मैंने दिया और उसके लिए बोला कि इसके लिए बेस्ट केस बताओ, वर्स्ट केस बताओ और एवरेज केस बताओ। ये क्या होता है भैया? अभी रुको, घबराओ मत। हम स्कूल जाते थे, स्कूल जाते थे, मान लो आप एग्जाम देने गए, अब एग्जाम देने के बाद आप सबसे पहले घर आते थे और आपके पास ऐसे रहते थे क्वेश्चंस, ठीक, और आप कैलकुलेट करते थे कि यार पहले क्वेश्चन में मुझे दस नंबर मिल जाएंगे, इसमें आठ, इसमें बारह, इसमें सात, इसमें इक्कीस, ऐसे, ठीक। तो आप इसको कैलकुलेट करके जो भी आपका आंसर आता था आप ऐसे लिख देते कि मान लो एट्टी आ रहा है, आपने लिख दिया, ठीक। आपने कहा अगर मुझे फुल फुल मार्क्स मिल गए हर जगह तो भैया मेरे अस्सी मार्क्स आ जाएंगे, ठीक। और सबसे गंदी हालत में, सबसे मरी हुई हालत में, मे बी मुझे इसमें सात मिले, इसमें छह मिले, इसमें आठ मिले, तो मरी हुई हालत में मुझे साठ नंबर तो आ ही जाएंगे।
वर्स्ट केस में ये बेस्ट केस रिजल्ट हो गया ऐसे। और फिर आप ढूंढते हो एवरेज कि चलो बीच का भी ले लेते हैं, तो बीच का आपने बोल दिया सत्तर। तो सेम काम हम अपने, अपने किसमें भी करते हैं, Time complexity में भी करते हैं। वहां भी हम तीनों चीजों को कैलकुलेट करते हैं कि बेस्ट केस, वर्स्ट केस और एवरेज केस मेरा प्रोग्राम कितना लेगा। पर लेकिन जो मेजर फैक्टर होता है, जब भी हम एल्गोरिथम को डिजाइन करेंगे, हम हमेशा वर्स्ट केस के लिए तैयार रहते हैं, वर्स्ट केस के लिए, ठीक। मेरे साथ कुछ भी बुरा हो सकता है, ठीक, तो वर्स्ट केस के लिए मैं तैयार हूं कि मैं फेल नहीं होऊंगा, साठ नंबर तो मेरे आएंगे ही आएंगे। तो वर्स्ट केस मतलब कि वहां पे भी जो मेजर फैक्टर आता है वर्स्ट केस में ही कंपैरिजन होता है एल्गोरिथम का। जो बेस्ट होते हैं, एवरेज होते हैं, वो भी मैं आगे जाके एक्सप्लेन करूंगा उनको कैसे कैलकुलेट करते हैं, वर्स्ट को भी कैसे कैलकुलेट करते हैं, लेकिन उन सब में वर्स्ट केस ही माना जाता है। तो भैया एक रियल वर्ल्ड के जो कंप्यूटर सिस्टम है उसके हिसाब से आप बताइए, मान लो आपकी एक वेबसाइट है, वेबसाइट है सीबीएसई की वेबसाइट ले लेते हैं, सीबीएसई की, आप में से बहुत सारे बच्चे सीबीएसई के होंगे, तो पूरे साल इस वेबसाइट में कितने बच्चे जाते होंगे, सौ बच्चे, दो सौ बच्चे, है ना, तीन सौ बच्चे। जिस दिन ट्वेल्थ का रिजल्ट आना है, ट्वेल्थ का रिजल्ट आना है, उस दिन इतने सारे बच्चे चले जाते हैं कि वेबसाइट ही क्रैश हो जाती है, होती नहीं होती है, वेबसाइट चलती नहीं है। तो ये जो सीबीएसई की वेबसाइट थी वर्स्ट केस के लिए रेडी ही नहीं थी। जब यूजर का इनपुट एक लाख पहुंच गया था कि एक लाख स्टूडेंट एक साथ इसको विजिट कर रहे हैं, और टाइम तो एन इक्वल टू क्या था, हंड्रेड बच्चे, इनपुट मतलब कि कितने लोग उसे एक्सेस कर रहे हैं। आपकी जो सर्विसेज हैं, मान लो मैं सम ऑफ एन नंबर निकाल रहा हूं, ठीक, तो इनपुट क्या होगा जो एन मैं देता हूं कि इस नंबर के लिए आप कर दो। तो इनकी सर्विस क्या है, इनकी सर्विस क्या है, रिजल्ट देना। और इनके स्टूडेंट्स कौन, किसको रिजल्ट चाहिए, इन स्टूडेंट्स को रिजल्ट चाहिए, तो ये इनपुट हो गए इनके लिए। तो इसको इसके लिए रेडी रहना चाहिए कि मेरी वेबसाइट हमेशा काम करे। अगर मैं इसका टेक केयर कर लेता हूं तो ये इसका टेक केयर तो खुद ही हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा। तो मुझे अपनी एल्गोरिथम को इसके हिसाब से डिजाइन करना चाहिए कि एक लाख बच्चों को भी वो इजीली हैंडल कर पाए बड़े केस के लिए। इसलिए हम वर्स्ट केस की तरफ जाते हैं। जब इनपुट बहुत बड़ा बन जाए तब वहां पे मैं अपने एल्गोरिथम को कंपेयर कर रहा हूं एक दूसरे के साथ। यहां तक चमक रहा है, हाँ भैया यहां तक तो अच्छे से चमक रहा है। अब मैंने कहा यहां पे तीन टर्मिनोलॉजी होती है, एक को कहते हैं बिग ओ, ठीक, इसको कहते हैं वर्स्ट केस। आपने देखा होगा ऐसा करके कुछ order of n, order of n square, नहीं भी देखा होगा तो अभी आगे जाके हम कवर कर लेंगे। ये तो वर्स्ट केस Time complexity हो जाती है। अगला मैंने कहा, अगला मेरा होता है ओमेगा।
ये ओमेगा, ठीक। इसको कहता हूं मैं क्या, बेस्ट केस, कि बेस्ट केस में मेरा रिजल्ट क्या होगा। अभी इसका भी मैं आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दूंगा, ठीक। तो ये ऐसे करके रिप्रेजेंट होता है, ऐसे ऐसे करके, क्लियर। फिर लास्ट आता है अपना एवरेज केस, उसे कहते हैं हम थीटा। क्या कहते हैं, थीटा। इसको कहते हैं हम एवरेज केस। कि नॉन एवरेज आप बता दीजिए, पर इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट यही है, यही हम हर जगह कैलकुलेट करते होंगे। सबसे वर्स्ट केस के लिए हम अपने को रेडी कर रहे हैं। यहां तक चमक रहा है, ये तीन टर्मिनोलॉजी आ रही है समझ? हाँ भैया थोड़ा थोड़ा तो आ रही है, पर भैया कुछ क्वेश्चंस कराओ जिससे मुझे एक्चुअल में समझ आए कि Time Complexity Space Complexity है क्या। ये तो मुझे समझ आ गया कि वो एन पे डिपेंड होने वाली है और उसकी डिपेंडेंसी किसी ना किसी लेवल पे उस पर होगी ही होगी। तो मैंने कहा एक काम करते हैं, अब अपने Time Complexity को एक एग्जाम्पल की तरह बढ़िया से समझ। मान लो आपको एक दे रखा है i equal to one से i less than equal to n i plus plus, और आपको करना है सी आउट चमका। अब मुझे बताना है इस प्रोग्राम की Time Complexity कितनी है, वो कैसे निकलेगी। मैंने कहा ये निकल जाएगी, ये बहुत ईजी है निकालना, कुछ नहीं करना। आपको देखना है कि आपके प्रोग्राम में कितने स्टेप्स लिए जा रहे हैं, कितने स्टेप्स लिए जा रहे हैं। मैं इसमें कहां से स्टार्ट करूंगा, यहां से स्टार्ट करूंगा, ये आपका इनपुट साइज हो गया, क्लियर है? हाँ, मैंने कहा मैं यहां से स्टार्ट करूंगा i इक्वल टू वन से, मैंने यहां से स्टार्ट किया तो एक काम इसने यहां पे कर दिया, ठीक, बहुत जल्दी वो काम हो गया। फिर एक कंपैरिजन यहां पे होगा, ऐसे हो गया। फिर उसने सी आउट चमका कुछ प्रिंट किया होगा तो कुछ ना कुछ काम हुआ होगा। फिर आई को एक से इंक्रीज कर दिया तो एक काम यहाँ पे होगा, तो एक साइकिल कंप्लीट हो चुकी है। तो टोटल कितना काम हुआ है, चार का काम हुआ है, ठीक। फिर फिर वो यहां पे आया, फिर से उसने सेम काम करा, एक काम यहां पे हुआ, एक काम यहां पे हुआ, फिर एक काम यहां पे हुआ, तो टोटल तीन काम। फिर से एक काम यहां पे, एक काम यहां पे, एक काम यहां पे। तो आपको सिर्फ स्टेप्स गिनने कि कितने स्टेप्स में मेरा प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक। अब मैं देख पा रहा हूं ये चार काम, ये तीन काम, फिर तीन काम, फिर तीन काम, अप टू ये कब तक होते रहेंगे, ये इस एन तक, ठीक। तो डैश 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 आपका थ्री तक, ऐसे करके आप अपना काम करा रहे। क्लियर है? क्लियर है? ये तब तक ही चलेगा जब तक आई कब तक चलेगा, जब तक वो उसके एन के इक्वल हो जाता है। जैसे इसको एक्सिट करेगा वो अपने काम को रोक देगा। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। अगर मैं इनका सम कर दूं, इनका सम कर दूं तो कितना आएगा, कितना आएगा बताइए। I इक्वल टू वन पे ये था, टू पे ये था, थ्री पे ये था, फोर पे ये था, डैश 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 एन पे ये था। ये आपका इतना काम हो रहा था। जब आई की वैल्यू वन थी तो ये हुआ, टू थी ये हुआ, थ्री थी ये हुआ, फोर थी, एन थी तो ये हुआ। टोटल आपके इतने काम हो गए। मैंने कहा जितने काम हुए हैं इनको आप ऐड कर दो, इनको आप ऐड कर दो। तो मैं अगर इनको ऐड करने जाऊं तो जाहिर सी बात है इसका सम ऐसा आएगा थ्री एन प्लस वन।
क्लियर है? इसका सम थ्री एन प्लस वन आएगा। इसको अगर मैं थ्री प्लस वन लिख दूं ऐसे करके, तो थ्री कितनी बार आया, एन टाइम प्लस वन, ठीक। हाँ भैया, अब यहां पे एक दो रूल जो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। जब ये थ्री एन प्लस वन है, ठीक, वो कहता है जो भी आपकी कांस्टेंट टर्म है उनको इग्नोर कर दीजिए, जो भी आपके कांस्टेंट टर्म है उनको इग्नोर कर दीजिए, और उसके बाद आप आंसर को लिख दीजिए ऐसे करके, और यही आपका बिग ओ होता है ऐसे करके। तो रूल ये कहता है कि आपके उसमें अगर कोई भी कांस्टेंट टर्म है, जब आप अपना रिजल्ट निकालते हैं तो उससे किसको इग्नोर कर दो, कांस्टेंट टर्म को इग्नोर कर दो, इग्नोर। ये मुझे ध्यान देना होता है, इनको इग्नोर कर दो, इनकी जरूरत हमें नहीं है, क्योंकि वो मेरे रिजल्ट में इतना कोई मेजर इंपैक्ट नहीं डालेगा जब मेरा एन बहुत ही बड़ा होगा, जब वो इंफिनिटी की ओर जाएगा, ठीक। जो भी हम क्वेश्चन करते हैं, मैंने कहा वर्स्ट केस के लिए रेडी रहना, जब एन बहुत बड़ा होगा, जब एन बहुत बड़ा है तो क्या ये कुछ रिजल्ट में कुछ असर डालेगा? डालेगा, पर नेग्लिजिबली असर होगा, तो इसलिए हम इन कांस्टेंट को हटा देते हैं। क्लियर है? तो इस तरीके से हमने इसको निकाला। क्लियर? हाँ भैया क्लियर। अब सेकंड रूल ये कहता है अगर आपके उसमें मल्टीपल डिपेंडेंसीज हैं एन के ऊपर, मान लो आपका कुछ ऐसा रिलेशन बन रहा है two n cube three n square plus n ऐसे करके, तो जब मैं इसको तोड़ूंगा तो सबसे पहला तो काम यही है, मान लो ये फंक्शन है आपका, ठीक है, इस टाइप से वो डिपेंड कर रहा है एन के ऊपर, वो पहले तो मुझे कांस्टेंट टर्म को इग्नोर करना है, पहले तो वही डेफिनेशन हो जाएगी क्योंकि उसका कुछ मेजर रोल है नहीं। अब वो कहता है कि जो सबसे बड़ा होगा उसी को मैं आंसर में लूंगा, बाकी को इग्नोर कर दो जो छोटे वाले हैं। क्लियर है भैया? क्यों बोला? मैंने बोला अगर एन की जगह मैं एक करोड़ रख दूं, एक करोड़ सीधा एक करोड़ रख दूं एन की जगह, और इनको इनको भी पुट करूं और ऐड करूं, तो सम क्या आएगा? अप्रॉक्स इसी के इक्वल आएगा, इसी के इक्वल आएगा, है ना। तो इसलिए इनको इग्नोर कर दो, क्योंकि मुझे ब्रॉड वे में सोचना है। किसमें सोचना है? ब्रॉड वे में, कि मुझे, मैं जब भी अपने एल्गोरिथम को डिजाइन करूं तो ये छोटे मोटे चीजें मुझे इग्नोर करनी है, ठीक। जब मेरा मेजर कुछ चेंज आएगा वहां पे मैं उनको इंक्लूड करूंगा, ऐसे चेंजेस मुझे नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए। ये क्लियर? हाँ भैया ये क्लियर। तो दो रूल है, एक कांस्टेंट टर्म को इग्नोर करो और एक जो ये बाकी है इनको इग्नोर करो। क्लियर है? अगर मैं एन की जगह में मान लो हंड्रेड रख दूं तो हंड्रेड का क्यूब कितना होगा? वन जीरो जीरो एक दो तीन चार प्लस हंड्रेड का स्क्वायर एक दो तीन चार, ठीक, अब प्लस हंड्रेड। अगर मैं इन सब टर्म को अगर ऐड कर दूं तो कितना रिजल्ट आएगा आपका? आपका ऐसी आएगा जीरो जीरो वन zero one zero one. क्या ये और ये अप्रॉक्स इक्वल नहीं है? क्या इसने इस पे कुछ मेजर इंपैक्ट डाला? नहीं डाला कि इतने सेकंड लगभग वो एग्जीक्यूट हुआ होगा मे बी, ठीक। तो कुछ मेजर चेंज आया नहीं, जब मेजर चेंज आया नहीं तो उन चीजों को हमें इग्नोर कर देना है, ताकि मैं बाकी जो एल्गोरिथम है उन पे मैं अच्छे से कंपैरिजन कर पाऊं। क्यों हम ऐसा कहते हैं, क्यों हम ऐसा कहते हैं कि जो कांस्टेंट है उनको हटा दो, इन, इसको हटा दो? मैंने कहा ताकि मैं जब दो एल्गोरिथम को वो कर रहा हूं कंपेयर, तो मेरे लिए कंपैरिजन सिंप्लीफाई हो पाए। अगर आपके पास ऐसा कुछ दिया है कि एक एल्गोरिथम आपकी ये है और दूसरी ऐसे कुछ दे रखी है, मैं कह रहा हूं इन दोनों एल्गोरिथम से एल्गोरिथम में सबसे बढ़िया कौन है, सबसे बढ़िया कौन है, तो मेरे को यहां पर कंपैरिजन करने में दिक्कत होगी, होगी नहीं होगी कि यार थोड़ा सा लग रहा है अटपटा सा। तो हमने कहा उसी को सिंप्लीफाई करने के लिए हमने यहां पे एन क्यूब डाल दिया और यहां पे भी एन क्यूब डाल दिया, तो हमने देखा कि ये लगभग बराबर ही है, ताकि मैं इनको जज कर पाऊं कि कौन सी बढ़िया है कौन सी बेकार है, सिंप्लीफाई अपने उसको कर पाऊं। यहां तक क्लियर? हाँ हाँ भैया यहां तक क्लियर, क्योंकि मुझे पता है वो मेरे मेजर आंसर में कुछ भी चेंज नहीं करने वाले। दोनों रूल क्लियर आपको? हाँ भैया क्लियर। मुझे ये भी निकालना आ गया। हाँ भैया, मैंने कहा जब हम ये कर रहे हैं इसमें भी हम सेम रूल लगा देते हैं। ऑर्डर ऑफ एन निकालना मुझे आ गया कि टोटल मैंने चमका को कितनी बार प्रिंट किया, अगर मैं उसके हिसाब से करूं तो, तो भी मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। अगर मैं इसको ऐसे हटा दूं अभी, ठीक, मैंने कहा कांस्टेंट वाली चीजों को अब मैं रिमूव कर दूंगा, नहीं मानूंगा, ठीक। I equal to one था, i less than equal to n रहा, उसने चमका को प्रिंट किया जो उसका काम था, तो वो काम उसने कंप्लीट कर दिया एक टाइम में। एक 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 करके कौन गिनता रहे बार बार, ठीक। जब वो फिर से ऊपर आया, फिर I equal to to हुआ, फिर से एक एक टाइम फिर से इसको लगा, क्योंकि मुझे पता है यहां यहां और यहां ऐसे चलने में मैं इनको एक ही टाइम बोल रहा हूं, ठीक है, क्योंकि एक दो और तीन वो कांस्टेंट ही है, तीन मतलब एक ही मानूंगा मैं, क्यों उसको मैं ज्यादा कॉम्प्लिकेट करूं। क्लियर है? हाँ। फिर से कंपेयर होगा तो फिर वन, फिर वन, कब तक चलेगा ये? जब तक एन के इक्वल ना बन जाए। इनको ऐड करूंगा तो वो भी ऑर्डर ऑफ एन निकल जाएगा। इस टाइप से मैंने निकाला। ये क्लियर है? ये क्लियर है? ये कैसे हम निकाल रहे हैं, ये कैसे हम निकाल रहे हैं? हाँ भैया ये क्लियर है। भैया दो चार क्वेश्चन और कराओ, और वो भी मैंने कहा अभी दो तीन क्वेश्चन और देखते हैं इसके। एक क्वेश्चन है आपका लीनियर सर्च का। लीनियर सर्च, जब मैं लीनियर सर्च करता हूं, लीनियर सर्च का क्या रहता है हमारा, मेरे को एरे कुछ दिया रहता है, i equal to मान लो मैं जीरो से I less than N I plus plus, यही करता हूं। हाँ भैया, मान लो मुझे इस एक्स एलिमेंट को ढूंढना है, इस एक्स एलिमेंट को ढूंढना है, तो मैं लिख देता हूं कि if A R R I equal to equal to किसके बराबर, एक्स के बराबर हो, तो सी आउट मिल गया, फाइन या फिर गॉट इट, और लूप को कर देता हूं ब्रेक। यही करता हूं अपने उसमें। ऐसे करके मैं कुछ code लिखता हूं लीनियर सर्च का, लीनियर सर्च, एक एक करके सर्च करना। और मान लो ऐसा करके आपके पास एरे दे रखा है छह सात पांच एक, इससे आपको तीनों चीज समझ आ जाएंगी। अगर मैं आपको बोलूं ये एरे आपको दे रखा है और इसमें आपको ढूंढना है सिक्स को, सिक्स को ढूंढना है, तो आपको सिक्स कितने Time में मिलेगा? वन Time में मिल जाएगा, क्योंकि वो सबसे पहले प्रेजेंट है। ठीक, ये zero one two three four up to N है। ठीक, अगर वो पहली पोजीशन पे ही बैठा है, अब वो मुझे मिल गया, तो वो कितने Time में एग्जीक्यूट हो गया? वन Time में हो गया। अगर मैं सिक्स को फाइंड कर रहा हूं तो इसी को हम कहते हैं बेस्ट केस। क्या कहते हैं? Best case. अब बेस्ट केस के लिए क्या लिखते हैं हम बताइए? ओमेगा वन। कि मैंने जो ये एल्गोरिथम लिखा है ये बेस्ट केस में इसकी जो Time Time complexity होगी वो होगी ओमेगा ऑफ वन। क्लियर है? क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। भैया अभी उतना समझ नहीं आया, थोड़ा बहुत आया मोटा मोटा। मैंने कहा बेस्ट केस ये होता है कि मैं हर सिचुएशन को बेस्ट अज्यूम करूं, कि मैं जो एलिमेंट ढूंढ रहा हूं पहली पोजीशन में प्रेजेंट हो। अब पहली पोजीशन में प्रेजेंट होगा तो मुझे पहली बार में मिल जाएगा, मुझे पूरे एरे पे नहीं जाना पड़ेगा। क्लियर है? हाँ। वर्स्ट केस क्या हो सकता है इसमें? वर्स्ट केस, ये तो बेस्ट केस हुआ, वर्स्ट केस में क्या हो सकता है आपके साथ? मैं एट को ढूंढ रहा हूं, मैं एट को ढूंढ रहा हूं, तो पहले मैं यहां पे गया, फिर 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 लास्ट में जाके मुझे मिला। तो इस केस में कितना Time लगेगा इसे? Order of N time. इनको अगर ऐड करूंगा तो ये कितने के बराबर आएगा? एन के बराबर आएगा। क्लियर है? तो वर्स्ट केस में मैं अपनी कंडीशन को सबसे बुरा मान के चलता हूं कि जो एलिमेंट मैं ढूंढ रहा हूं वो ऐसी जगह पड़ा हो कि मुझे सबसे लास्ट में जाके मिले। तो ऐसे करके मैंने इसको निकाला कि ऑर्डर ऑफ एन Time. अब एवरेज केस क्या हो सकता है आपका? एवरेज केस, एवरेज केस कैसे निकाल निकालते हैं हम? कि मैंने एलिमेंट को ढूंढने की कोशिश करी, वो मुझे पहली बार में मिल गया। मैंने एलिमेंट को ढूंढने की कोशिश करी, वो मुझे दूसरी बार में मिला, फिर वो मुझे तीसरी बार में मिला, ऐसे करते up to up to N at time में मिला। ठीक, और डिवाइडेड बाय एन, ऐसे निकालते ना एवरेज, ऐसे तो निकालते है ना। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, n into N plus one डिवाइडेड बाई टू और एन नीचे था, एन से एन कटा, आपके पास एन आ गया। तो एवरेज केस क्या कह सकता हूं मैं, इसका थीटा कह सकता हूं, इसका थीटा भी एन होगा एवरेज केस। ऐसे तो निकालते हैं, अगर तीन नंबर का एवरेज निकालने के लिए कहूं थ्री फोर सिक्स का, क्या करोगे, इनको ऐड करोगे और डिवाइडेड बाय थ्री, छह चार दस तीन तेरह डिवाइडेड बाय थ्री, थ्री तो फोर पॉइंट समथिंग आएगा। वही मैंने यहां पे किया कि एवरेज केस में क्या हो सकता है कि मुझे पहली बार में मिल सकता है, या फिर मैंने ढूंढा तो दूसरी बार में मिल गया, ढूंढा तीसरी बार में मिल गया, ढूंढा चौथी बार में मिल गया, ढूंढा लास्ट में मिला। ऐसे करते करते और टोटल कितने बार, एन बार इनको सॉल्व करूंगा तो मेरे को आ गया। तो इसका मैं Time Complexity निकाल सकता हूं? हाँ भैया निकाल सकता हूं। भैया इस code के थ्रू कैसे निकलेगा, इस code के थ्रू कैसे निकलेगा? मैंने कहा इस code के थ्रू भी निकल जाएगा। मैं अपना एलिमेंट ढूंढने गया, मान लो बेस्ट केस में वो सिक्स ही था, तो पहली बार में वो मुझे मिल गया, लूप ब्रेक हो गया, मैं बाहर निकल गया, उसने बाइकल बाकी की साइकिल चलाई नहीं, तो मुझे अपना ये मिल गया। एलिमेंट ढूंढने गया और वो एलिमेंट लास्ट में प्रेजेंट है, तो मुझे ये काम बार बार करना पड़ेगा। कम समझ रहे हो? हाँ भैया। तो उस केस में मेरा ऑर्डर ऑफ एन निकल जाए और थीटा एन आप निकाल दोगे। जो प्रीवियस क्वेश्चन हमने किया था, प्रीवियस ये वाला चमका वाला, इसमें क्या होगा बेस्ट केस या फिर एवरेज केस क्या होगा? मैंने कहा बेस्ट केस आपको कहीं पे क्या होगा बेस्ट केस, इसका बेस्ट केस में मैंने कहा इसका बेस्ट केस यही होगा, एन ही होगा, एवरेज भी थीटा एन ही होगा। काम क्या मिला था मुझे इसमें कि भाई एन Time चमका को प्रिंट करा दो, एन Time किसको प्रिंट करा दो, चमका को, चमका को प्रिंट कराना है कितनी बार, एन Time. तो वो काम मुझे एन Time तो करना ही पड़ेगा। तो बेस्ट केस में भी मुझे एन Time वो काम करना ही पड़ेगा, ठीक है। एवरेज भी फिर एन ही होगा और वो तो एन है ही। समझ आ रहा है? यहां पे ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहां पे ब्रेक कंडीशन लगी हुई थी कि अगर आपको उससे पहले ही वो मिल जाता तो उसके बाद फर्दर लूप चलाने की जरूरत नहीं है। मैं यहां, मेरा काम क्या था, किसी एलिमेंट को ढूंढना, किसी एलिमेंट को ढूंढना। अब वो मेरे लिए अच्छा है कि वो मुझे पहली बार में मिल गया, पहली बार में मिल गया। जब पहली बार में मिल गया तो मुझे आगे ढूंढने की जरूरत ही नहीं है। तो इस तरीके से हमने Time Complexity को कैलकुलेट कर दिया सब कुछ। क्या ये चमका आपको? हाँ भैया ये चमका। अब अगला अगर मैं आपको क्वेश्चन दूं कि आपको इनपुट में एक नंबर मिला है, ठीक है, आपने ऐसे करके नंबर लिया सी इन एन, ठीक, और आप प्रिंट करा रहे हो i equal to zero zero से i less than ten i plus plus C out, जो भी आई था उसको प्रिंट करा रहे हो, फिर चमका को ही प्रिंट करा रहे हो।
क्लियर है? हाँ, मैं अगर n इक्वल टू टेन ले लूं, ठीक है, n इक्वल टू अगर टेन ले लूं तो ये कितनी बार लूप चलने वाला, तब भी टेन ही बार चलेगा क्योंकि यहाँ पे टेन रखा हुआ है। हाँ भैया, तो आउटपुट क्या आएगा आपका, कितनी बार चलेगा? अगर इनपुट ये रहा आपका तो स्टेप अगर मैं बोलूं वो तब भी दस ही रहेंगे। हाँ, अगर मैं n को हंड्रेड कर दूं तब ये चमका कितनी बार प्रिंट करेगा? भैया यहां पे तो टेन लिखा है तब भी ये टेन टाइम ही प्रिंट करेगा। अगर मैं n को वन लाख भी कर दूं तब भी ये दस बार ही प्रिंट करेगा। समझ रहे हो रिलेशन, समझ रहे हो कि ये जो मेरा आंसर है ये इस n पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है, बिल्कुल भी डिपेंड ही नहीं कर रहा है। आप n कुछ भी ले लो, मैं यही आंसर प्रिंट करने वाला हूं। इस टाइप से आपका code लिखा हुआ है। तो मैं कह सकता हूं कि इसकी जो Time complexity होगी ऑर्डर ऑफ टेन होगी, क्योंकि दस बार चल रहा है। कितनी बार चल रहा है? दस बार, कि जीरो से लेकर दस तक मुझे चलाना है, ठीक। तो order of ten, order of ten को लिखता हूं मैं order of one, constant time, constant time. और इसमें सब कुछ यही होगा, बिग ओ भी, ओमेगा भी और थीटा भी। मैंने देखा ये मेरे इनपुट पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता, बिल्कुल भी नहीं करता। क्लियर है? हाँ भैया ये क्लियर है। अब जो मैंने एक क्वेश्चन और आपको दिया था कि sum of n number, sum of n number, ठीक। अगर मैं अपना code इस तरीके से लिख रहा हूं कि C out n equal to n plus one divided by two, इस टाइप से लिख रहा हूं, ठीक, इसको मैं प्रिंट करा रहा हूं, तो इसके Time complexity कितनी होगी आपकी बताइए, इसके कितनी होगी? अगर n को मैं एक लाख भी कर दूं, वन लाख, उसे सिंपल यहां पे वन लाख वन लाख करना है, आइए सिंपल सी एक लाइन में ये कैलकुलेशन कंप्लीट हो जाएगी, तो वन टाइम ही लगेगा। अगर इसको मैं एक करोड़ भी कर दूं तब भी ये एक लाइन में ही सॉल्व होगा। एक करोड़ एक करोड़ रखूंगा और एक लाइन में मेरी मैथमेटिकल कैलकुलेशन सॉल्व हो जाएंगी, हो जाएंगे ना एक ही लाइन में, एक ही लाइन में। यहां पे तो कोई लूप वगैरह लगा ही नहीं है। तो मैं कह सकता हूं इसकी जो Time complexity होगी ये ऑर्डर ऑफ वन हुई, क्योंकि एक ही टाइम पे। अब आप बोलोगे भैया वो तो एन पे डिपेंड कर रहा है ना, क्योंकि एन की वैल्यू तो मैं यहां रख रहा हूं, यहां रख रहा हूं, और आप ऑर्डर ऑफ वन कैसे कह सकते हैं? मैंने कहा एन की वैल्यू ले तो रहा है, एन की वैल्यू ले तो रहा है, पर उसके ऊपर वो टोटली डिपेंड नहीं कर रहा है कि वो बार बार लूप चलाया जा रहा है। अगर मैं यहां से कोई इनपुट में नंबर एन लेता हूं और उसी को मैं प्रिंट करा देता हूं, तो मैं बोलूं, क्या मैं ये बोलूंगा इसकी Time complexity बहुत ज्यादा है? अगर एक लाख एन है तो एक लाख टाइम लगेगा इसे प्रिंट कराने में, नहीं लगेगा ना, कांस्टेंट टाइम ही लगेगा, सिर्फ प्रिंट ही तो कराना जो नंबर वो दे रहा है, जो नंबर यहां से लिया उसको कैलकुलेट करके आउटपुट में रिजल्ट दे देना बस। इसीलिए इसको ऑर्डर ऑफ वन मैं कह रहा हूं।
क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। पहला वाला पॉइंट भी क्लियर है, यहां पे, यहां पे भी डिपेंड नहीं कर रहा था, यहां पे भी डिपेंड नहीं कर रहा था, सिर्फ वैल्यू ले रहा उसकी, बाकी और कुछ नहीं ले रहा है। क्लियर है? क्लियर है? हाँ भैया ये मुझे क्लियर है। इस एन को आप कभी भी ये मत समझना कि भाई वो ये देखना मुझे कि लूप कैसे चल रहे हो, उसमें कितने टाइम तक वो चले, मेजर वही होता है। ये बाकी जो स्टेप्स होते हैं ना आपके, ये बाकी ये सब ऑर्डर ऑफ वन में एग्जीक्यूट हो जाते हैं। Order of one plus minus तो करना है, उसमें ऑर्डर ऑफ वन टाइम लगेगा, कांस्टेंट टाइम लगेगा कंप्यूटर को। सिंपल है? हाँ भैया सिंपल है। अब और क्वेश्चन देखते हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा ये है, I equal to one से i less than equal to n, i plus plus for j equal to one से j less than equal to n, j plus plus. ठीक, मैं यहां पे लिख रहा हूं सी आउट, ऐसे करके लिख देता हूं, ठीक है। चमका, मैं कह रहा हूं ये कितनी बार चलेगा, इसके Time complexity निकाल के दिखाओ। हाँ भाई अब दिमाग घूमेगा भैया, अब दिमाग घूमेगा। इसका कैसे करेंगे? मैंने कहा लूप को डिबग करते हैं। क्या करते हैं? डिबग करते हैं ऐसे करके, ठीक। मैंने कहा पहले i equal to one था, हाँ भैया i equal to one था, फिर वो अंदर आएगा j equal to one से कहां तक चलेगा? N तक चलेगा, है ना। J कहां से कहां तक चलेगा? वन से लेके n तक चलेगा, ठीक। और मेरा काम क्या था? चमका को प्रिंट कराना। तो ये चमका कितनी बार प्रिंट हो जाएगा? N time. N time चमका प्रिंट हो गया। क्लियर है? एन टाइम चमका प्रिंट हो गया। ये मेरा काम था। चमका को तो प्रिंट करा रहा है, इसका ओवरऑल काम क्या है? चमका को प्रिंट करा रहा है। हाँ, तो चमका कितनी बार प्रिंट हुआ? जब i equal to one था, j equal to one से लेके n तक, तो चमका मेरा प्रिंट हुआ n टाइम। फिर i equal to to हुआ आपका, ठीक। फिर से j equal to कहां से कहां तक जाएगा? वन से लेके n तक, ऐसे ही जाएगा, है ना। तो चमका कितने टाइम प्रिंट होगा भैया? N time, ठीक। फिर i equal to three है, ये टोटल स्टेप्स आपके गिने जा रहे हैं, टोटल स्टेप आपके गिने जा रहे हैं। अगर आप इसको ब्रेक डाउन भी करोगे ना, मैं i equal to one था, फिर j equal to one हुआ, one less than equal to n, एक बार चमका प्रिंट हो गया, फिर j एक से बड़ा टू हुआ, फिर एक और बार चमका प्रिंट हो गया। तो ये कितनी बार चमका प्रिंट हुआ होगा बताइए? एनी टाइम तो हुआ होगा, हाँ। फिर i equal to to था, हो गया, तो उसमें चमका कितने टाइम प्रिंट हुआ? N time. I में भी j कितनी बार प्रिंट होगा? N time. अप टू ये कहां तक जाएगा? जब मेरा फाइनली i equal to क्या हो जाएगा? N हो जाएगा। वहां पे भी क्या होगा? J equal to one से n तक। कितनी बार प्रिंट हुआ आपका? N time.
जो मेरा काम था ये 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 मेरे काम थे, ठीक। अगर मैं इनको ऐड कर दूं n plus n plus n plus n up to n, ये तो मेरे काम कर रहा था, ये तो मैं स्टेप ले रहा था, ये तो स्टेप ले रहा था, यही तो स्टेप ले रहा था, यही तो मेरे काम है, यही तो मेरे स्टेप थे। जैसे मैं वहां पे वन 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 ऐड कर रहा था, इनको अगर मैं ऐड कर दूं तो इसका आंसर क्या आएगा, एन स्क्वायर आएगा। और इसको कह सकता हूं मैं order of n square, worst case big O. मैंने कहा अब हम बिग ओ को ही ज्यादा प्रायोरिटी देंगे। आगे जब हम बाकी क्वेश्चन कर रहे होंगे उसमें हम बाकी चीज भी कैलकुलेट कर रहे होंगे, लाइक थीटा ओमेगा। तो अगर थीटा ओमेगा भी आप इसका देखोगे वो भी यही आएगा। बताओ ये चमका नहीं चमका हमने कैसे करा? हमने सिंपल सा अपने code को डिबग करा कि ये कितने स्टेप फॉलो करने वाला है, ठीक। मैंने देखा इसका मेजर काम क्या है, इसका काम है चमका को प्रिंट करना। मैंने देखा ये लूप कितनी बार चलने वाला है, ठीक। पहले i equal to one था, जे चलता वन से लेकर एन तक, तो एन टाइम चमका प्रिंट हो जाता। यहां पे भी एन टाइम हुआ, यहां पे भी एन टाइम हुआ, यहां पे भी एन टाइम हुआ। तो ये सारे एन को अगर मैं ऐड कर दूं, इतना ये यहाँ पे काम हुआ, यहां पे भी इतना काम हुआ है, यहां पे भी इतना काम हुआ है, इन सारे काम को ऐड कर दिया तो मेरे पास आंसर आ गया। क्लियर है? हाँ। मैंने कहा आप इसको वन लाइन में भी सॉल्व कर सकते हैं, आपको इतना करने की भी जरूरत नहीं है। बस उसकी कंडीशन है एक छोटी सी। क्या कंडीशन? वो कह रहा है कि जो भी आप, जब भी आपका जो इनर लूप होगा, कौन सा लूप? इनर, ये आउटर लूप, ये इनर लूप, अगर ये इनर लूप बाहर वाले पे डिपेंड ना करे, बाहर वाले पे डिपेंड ना करेगा मतलब, मतलब j इक्वल टू ऐसा कुछ आई ना हो, या फिर j less than equal to i ना हो, बाहर वाले पे बिल्कुल भी डिपेंड ना करे, ऐसे ऐसे बिल्कुल भी डिपेंड ना करे, तो वहां पे मैं वन लाइन में आंसर निकाल सकता हूं, मुझे इतनी बड़ी कैलकुलेशन करने की भी जरूरत नहीं है। वो कहेगा भैया कैसे? मुझे पता है आउटर लूप वन से लेके एन तक एन टाइम चलने वाला है, तो ये तो एन टाइम चलेगा, सही, ये भी वन से लेके एन टाइम चलेगा, ठीक। और अगर इनका मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो उतने टाइम तो चमका प्रिंट हो रहा है आपका, यही आपका ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है। ये भी करने की जरूरत नहीं है, मुझे देखना ये लूप बस कितनी बार चल रहा है। अब वो मैंने या, या तो मैं ऐसे करके कैलकुलेट कर लूं कि एन टाइम चला है, एन टाइम चला है, एन टाइम चला है, उनको ऐड कर दिया, या मैं ऐसे कर दूं और जो भी आई एन स्क्वायर। बताइए समझ आया नहीं आया? चमका नहीं, नहीं चमका? भैया ये तो बहुत अच्छे से चमक गया। मैं ऐसे भी इसको कैलकुलेट कर सकता हूं। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये रहा, ठीक। आई स्टार्ट हो रहा है वन से लेके एन तक जा रहा है, ठीक, और जे स्टार्ट हो रहा है वन से लेके j less than equal to i तक, j plus plus c out चमका, सेम वही काम। पहले हमको ये बना देना है, ठीक। पहले मैंने देखा क्या मैं डायरेक्ट इसको निकाल सकता हूं? डायरेक्ट नहीं निकाल सकता क्योंकि जे आई पे डिपेंड कर रहा है, डायरेक्ट निकालना पॉसिबल नहीं है। तो मैंने यहां पे देखा जब आई इक्वल टू वन था, ठीक, तो जे कहां से कहां तक गया? वन से लेके कहां तक गया? आई तक ही गया, तो वन से लेके वन तक, तो जो मेरा काम हुआ होगा एक ही टाइम हुआ होगा, वन टाइम प्रिंट हुआ होगा चमका, ठीक। फिर आई इक्वल टू क्या बना होगा आपका? टू बना होगा, हाँ। फिर यहां पे टू आया होगा वैल्यू, तो जे कहां से कहां तक जाएगा? वन से लेके टू तक, तो ये चमका कितने टाइम प्रिंट होगा भैया? टू टाइम। जब i equal to three था, j कहां से कहां तक गया बताइए? J कहां से कहां तक? सेम वन से लेके थ्री। क्लियर है? हाँ भैया। फिर ये कितनी टाइम प्रिंट होगा? तीन टाइम। ठीक, तो मैं रिलेशन देख पा रहा हूं। अगर मैं इसको डॉट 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 करते लेके जाऊं, i equal to आपका n हो चुका है, j कहां से कहां तक जाएगा? वन से लेके n तक। तो नीचे कितनी बार काम होगा? N times. क्लियर है? हाँ। ये लूप कितनी बार चला वो हमने देख लिया। इन सबको अगर मैं ऐड कर दूं, मेरे को मेरा आंसर मिल गया one plus two plus three plus up to n, मुझे आंसर मिल गया। तो वो आंसर कितना आएगा? One plus two plus three plus dash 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 n, sum of n natural number, n into n plus one divided by two. खोल खोला अगर इसे, n square plus n divided by two, two को इग्नोर करो, n को इग्नोर करो, क्या बचा? एन स्क्वायर। तो ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर इसकी Time Complexity निकल गई। सेम इसकी टू को इग्नोर करो क्योंकि कांस्टेंट था, एन स्क्वायर एन में से एन को इग्नोर करो, एन छोटा है, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर मुझे आंसर आ गया। सिंपल था। हाँ भैया ये तो सिंपल था। क्या आप अगले क्वेश्चन में बढ़े? हाँ भैया। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये रहा, ठीक, i equal to one से i less than equal to n, i plus plus, j equal to one से j less than equal to i square, j plus plus, c out चमका, ये मुझे कराना है। अच्छा, सबसे पहले लूप कहां से स्टार्ट हो रहा है, मुझे लूप का देखना है। I equal to one से स्टार्ट हुआ है, हाँ। J कहां से कहां तक जाएगा भैया? वन से लेके वन तक ही जाएगा। आई, आई की जगह वन आएगा, वन का स्क्वायर वन ही होता है। तो ये काम कितनी बार हुआ होगा आपका? एक टाइम, तो वन टाइम लिख दिया। I equal to to हुआ, j कहां से कहां तक जाएगा? वन से लेके कहां तक? फोर तक, टू का स्क्वायर फोर होता है, तो एक चमका भी चार बार प्रिंट हुआ होगा, फोर टाइम। ये इसका काम हो गया टोटल, ठीक। फिर I equal to आपका थ्री हुआ, ये कहां से कहां तक जाएगा? J equal to one से लेके नाइन तक, तो ये कितनी बार प्रिंट हुआ? नाइन टाइम। ऐसे ही आपका चलता जाएगा। I equal to N है, ठीक, J कहां से कहां तक जाएगा फिर? वन से लेके एन स्क्वायर तक, और वो भी कितनी बार प्रिंट होगा? एन स्क्वायर टाइम, ठीक। तो ये आपके काम हो गए one four nine n square. तो अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर होता है, प्लस थ्री का square plus dash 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 n square, यही है, यही है, यही तो आपने टोटल काम किया। यहाँ पे एक बार हुआ है, यहाँ पे चार बार हुआ है, यहाँ पे नौ बार, यहाँ पे एन स्क्वायर, इन्हीं को ऐड कर रहे हैं। हाँ भैया, तो इन, इनका निकाल दूं मैं सम, कितना होता है? Sum of n square natural number कितना होगा? N, n plus one, two n plus one, अरे यार क्या हो रहा है, हाँ डिवाइडेड बाई सिक्स, ठीक, ये आपका फॉर्मूला होता है इसका।
याद है आईडीजेई में पढ़ा था, निकला नहीं था, चमक रहा है, हाँ भैया चमक रहा है। मैंने कहा अगर इसको मैं खोल दूं, ठीक, अब मुझे पता है अगर मैं इसको पूरा खोल ही देता हूं, पहले तो इस सिक्स को इग्नोर कर दूं क्योंकि कांस्टेंट टर्म है, इसको अगर मैं खोल दूं तो ये क्या बनेगा, ऐसी बनेगा, एन क्यूब बनेगा, ये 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 मल्टीप्लाई होंगे, अब बाकी एन स्क्वायर के टर्म में कुछ कुछ नंबर आपके आ रहे होंगे, तो मुझे सबसे बड़ा वाला लेना था सिर्फ, ऑर्डर ऑफ एन क्यूब आपका आंसर आ जाएगा। आपको पूरा खोलने की भी जरूरत नहीं है उससे, पूरा खोल देंगे तब भी आपका एन क्यूब ही आएगा, नहीं भी खोलोगे तो आप देख सकते हो कि एन एक बार इससे मल्टीप्लाई होगा, एन स्क्वायर बना होगा, फिर इससे वो होगा तो एन क्यूब बन गया होगा, टू एन क्यूब, बाकी कांस्टेंट टर्म इग्नोर हो जाती है तो एन क्यूब भी मेरे पास बचता है, ऑर्डर ऑफ एन क्यूब मेरा आंसर हो जाता है। क्लियर? क्या ये code हम खुद से कर सकते हैं? क्या इसकी Time Complexity निकालने में कोई मुझे दिक्कत आई? नहीं भैया, कोई दिक्कत नहीं आई। क्या आपको ये लॉजिक क्लियर है कि इनको क्यों सबमिट किया जा रहा है, क्यों इनको ऐड किया जा रहा है? क्योंकि इतने ही स्टेप्स मैं ले रहा हूं, इतने ही स्टेप ले रहा हूं। जब i इक्वल टू वन था, j इक्वल टू वन था, एक काम मेरा कंप्लीट हो गया, फिर से ऊपर गया, i इक्वल टू टू था, j इक्वल टू वन से लेके फोर तक, तो ये चार बार चलेगा, फिर ये ऊपर आया, तो ये ही Time मेरा बार बार कैलकुलेट हो रहा है, इसलिए हमने ये करा। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा होने वाला है वो सिंपल है, I इक्वल टू वन से i less than equal to n, i plus plus for j equal to one से j less than equal to m, j plus plus, और ये n और ये m आपको इनपुट में मिले, दो नंबर, दोनों नंबर आपको इनपुट में मिले, ठीक, हाँ भैया इनपुट में मिले, सी आउट चमका। अब इसको क्या मुझे सॉल्व करने की जरूरत भी है? मुझे पता है ये j आई पे कहीं भी डिपेंड नहीं कर रहा है, तो आई कितनी बार प्रिंट होने वाला है, एन टाइम्स, जे कितनी बार होगा, वन से लेके एम, एम, तो आपकी Time Complexity डायरेक्ट हो जाएगी एन एम, ये हो जाएगी। भैया आप तो कह रहे थे कि ये एन के टर्म में होना चाहिए, मैंने कहा इनपुट के टर्म पे हम बोलते हैं, किसके इनपुट पे? इनपुट में एन भी हो सकता है, एम भी हो सकता है, इसलिए ऑर्डर ऑफ एन उसका हो गया, है ना। वो तो हम सिर्फ बता रहे थे कि एन ही आपका इनपुट है, एन में दो नंबर भी मिल सकते हैं आपको, ऐसे करके। मुझे पता है ये जे जो मेरा इनर लूप है वो आउटर लूप पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं कर रहा है, आई कहीं पे भी यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो मैंने डायरेक्ट सॉल्व कर दिया। मुझे पता है एन Time चलेगा, एन Time एम Time चलेगा, सीधा आंसर लिख दिया। अगर आप कन्वेंशनल मेथड से लिखेंगे उससे भी सेम आंसर आएगा। तो चमका या नहीं चमका कॉन्सेप्ट? हाँ भैया ये मस्त करके चमका। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये रहा, ठीक। अब ये मत सुनना भैया कर्ली ब्रेसेस वगैरह नहीं लगाए, क्या होगा क्या नहीं होगा, अभी उन चीजों को इग्नोर करो, ओके। ये इतना बड़ा code दिख रहा है भैया, इसका कैसे निकालेंगे, ये तो माथा खा देगा मेरा, इसको कैसे करूंगा? मैंने कहा बाबू सिंपल है, वही स्ट्रेटेजी हम यहां पे भी यूज करेंगे। सबसे पहले क्या मैंने देखा यार ये जे है आई पे डिपेंड कर रहा है, तो डायरेक्ट मैं आंसर नहीं लिख सकता, डायरेक्ट आंसर नहीं लिख सकता, लेकिन वही काम हम यहां पे भी करेंगे। आई इक्वल टू वन हुआ, जे कहां से कहां तक चलेगा, वन से लेके वन तक।
ठीक, वन से लेके वन तक, ठीक। और के कहां से कहां तक चलेगा, एन बाई टू। क्लियर है? हाँ। तो मान लो पहले ये यहां से यहां तक चला, जे चलेगा वन से लेके वन तक, और के कहां से कहां तक चलेगा, k less than equal to n by two. ये कितनी बार चल रहा है, N by two time, one से लेके N by two time. Clear है? हाँ भैया ये क्लियर है। तो मैंने कहा चमका कितनी बार प्रिंट होने वाला आपका, चमका कितनी बार प्रिंट होगा, n by two time. Clear? हाँ भैया क्लियर है, क्योंकि ये वन टू वन ही था। फिर अगर I इक्वल टू आपका टू हो जाता है, जे कहां से कहां तक जाएगा, वन से लेके फोर तक, वन से लेके फोर तक। के कहां से कहां तक जाएगा, वन से लेके एन बाई टू तक, मतलब एन बाई टू टाइम। हाँ, चमका कितनी बार प्रिंट होगा, अब चमका कितनी बार प्रिंट होगा बताइए, गेस कीजिए। अगर ध्यान से देखोगे कितनी बार होगा बताइए, यहां पे, यहां पे कितनी टाइम होना चाहिए। पहले j इक्वल टू वन था तो एन बाई टू टाइम होगा, फिर j इक्वल टू टू हुआ एन बाई टू टाइम होगा, j इक्वल टू थ्री था एन बाई टू होगा, j इक्वल टू फोर हुआ एन बाई टू। तो मैं कह सकता हूं four n by two time print होगा, कह सकता हूं, क्योंकि जब j, ये j इक्वल टू वन से फोर तक, ठीक, पहली बार आया, k ने कितनी बार प्रिंट करा एन बाई टू टाइम, फिर j इक्वल टू टू हुआ, कितनी बार प्रिंट हुआ एन बाई टू, फिर j थ्री हुआ, फिर एन बाई टू, फिर j फोर हुआ एन बाई टू। सेम है। हाँ, तीन लूप वाले शायद आप में से बहुत बच्चों ने देखे नहीं होंगे, सेम वैसे ही काम करता है जैसे यहां पे कर रहा था। तो फोर एन बाई टू हो गया काम। हाँ, फिर I इक्वल टू क्या थ्री, j इक्वल टू बोल सकता हूं वन से लेके नाइन तक, k कहां से कहां तक जाएगा वन से लेके एन बाई टू। चमका कितनी बार प्रिंट होगा यहां पे बताइए, यही होगा नाइन एन बाई टू, इतने टाइम ही प्रिंट होगा, इतने टाइम ही होगा प्रिंट, है ना। अगर मैं इस पहली लाइन को हटा दूं, इस पहली लाइन को हटा दूं, ठीक है, सॉरी पहली लाइन को अभी इग्नोर करो, इग्नोर करो कुछ देर के लिए। मैं देख पा रहा हूं ये जे और ये के, ये के वाला ना तो जे पे डिपेंड कर रहा है ना आई पे डिपेंड कर रहा है, किसी पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये तो अपना independent n by two time चलाएगा, ठीक। ये कितनी टाइम चलाएगा, जो मेरा आई स्क्वायर की वैल्यू आ रही थी, जो भी आई स्क्वायर की वहां पे वैल्यू आ रही थी चार, तो four into n by two ऐसे करके भी लिख सकता हूं, ठीक है, nine into n by two ऐसे करके लिख सकता हूं। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। अब ऐसे इसको चलाता जाऊंगा, आई इक्वल टू क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। हाँ भैया, जे कहां से कहां तक चलेगा, आपको स्टेप्स गिनने बस, कितने स्टेप वो चल रहा है, वन से लेके कहां तक, एन स्क्वायर तक, ठीक। के वन से लेके एन बाई टू तक ही चलेगा।
ठीक, तो कितनी बार प्रिंट हो गई, n square into n by two. ये बना लॉजिक। हाँ, मैंने कहा इनको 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 ये यहां तक मुझे ऐड करना है। क्या फॉर्मूला क्या दिख रहा था आपको, फॉर्मूला क्या दिख रहा था, फॉर्मूला सिंपल यही दिख रहा था आपको, एन बाई टू प्लस ये टू का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर, टू का square n by two plus three का square n by two, last में n square into n by two, यही दिख रहा था। एन बाई टू को बाहर ले लो, एन बाई टू को बाहर ले लो, इसको ऐसे लिख देता हूं, एन बाई टू को मैंने सबसे बाहर ले लिया, फिर से अंदर क्या बचेगा, वन प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square plus dash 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 n का स्क्वायर, यही बचेगा। हाँ, इसका क्या हो जाता है, n into n plus one two n plus one sum of square. ठीक, अब बाहर क्या था, एन बाई टू, इन सबको मल्टीप्लाई करूंगा क्या आएगा, एन की पावर फोर आएगा मैक्सिमम। ऐसे करके मैंने इसकी Time Complexity दिखा। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो सकता है जो बिगिनर है, पर यहां पे भी मुझे सिर्फ स्टेप ही गिनने कि कितनी बार जो मैं काम करा रहा था वो प्रिंट होने वाला है, कितनी बार ये प्रिंट होगा, आपको बस ये देखना था। तो इस तरीके से मैंने निकाल दिया। ठीक, डायरेक्ट मैं नहीं निकाल सकता क्योंकि मुझे पता कि जे किस पे डिपेंड हो रहा है, आई पे डिपेंड हो रहा है। ठीक, डायरेक्ट नहीं निकाल सकता, लेकिन जो के है वो सिर्फ किस पे डिपेंड है, खुद पे डिपेंड है, बाकी किसी पे डिपेंड नहीं है, बाकी किसी पे डिपेंड नहीं है। तो मैं ऐसे करके चला, मुझे सिर्फ ये देखना है कितनी बार प्रिंट होने वाला है, ये कितनी बार प्रिंट होने वाला है, ये कितनी बार प्रिंट होने वाला है, और इन्हीं को मैंने ऐड करके अपना आंसर प्राप्त किया। ये चमका नहीं चमका, इस केस में ना तो थीटा निकलेगा ना ओमेगा निकलेगा, दोनों सेम ही होंगे क्योंकि यहां पे कोई ब्रेक वगैरह कंडीशन है नहीं, आपको ये प्रिंट कराना ही कराना है। क्लियर है, थीटा ओमेगा सेम निकलेगा। लास्ट इसमें आ जाते हैं, ये है मेरा वन से लेके i less than equal to n, i equal to i into two. Okay, ये कैसे चलेगा, सी आउट लिख देता हूं, चमका चमका। ठीक, हाँ भैया, जब i इक्वल टू वन था, i इक्वल टू वन था तो क्या प्रिंट हुआ, चमका, एक बार प्रिंट हो गया। ठीक, i इक्वल टू फिर क्या हो गया, i इक्वल टू टू हो गया, यहां पे i इंटू टू है, ध्यान से देखना, i इक्वल टू टू हो गया। फिर यहां पे फिर से क्या प्रिंट हुआ, एक बार चमका ये, फिर i इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, है ना, ऐसी तो बढ़ा डबल डबल करके, फिर से एक बार चमका प्रिंट हुआ, फिर i इक्वल टू एट बन जाएगा, फिर से वहां पे चमका प्रिंट होगा, ऐसे करके। और ये कब तक चलेगा ये प्रोसेस, जब तक जैसे ही i इक्वल टू एन हो गया, ठीक है, मान लो अप्रोक्सीमेशन में मान लो, मान लो उसको क्रॉस कर लिया, कुछ भी कर लिया, मान लो यहां तक पहुंच गया, तो यहां पे भी लास्ट में एक बार चमका प्रिंट हो जाएगा। अब एक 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 एक, इन सबको मुझे ऐड करना है, कैसे करूंगा, कैसे करूंगा, मुझे तो पता ही नहीं है ये इसने जंप कितने कितने के लिए है।
मुझे पता है मुझे one plus one plus one plus dash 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 one, मुझे ये नहीं पता ये वन आई कितनी बार है। ये कैसे निकलेगा भैया, ये कैसे निकलेगा? मैंने कहा इसको निकालना भी सिंपल है, इसको निकालना भी सिंपल काम है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो मैं इसको यहीं पे रखता हूं, ठीक। मैं आई को बोल सकता हूं टू की पावर जीरो, टू की पावर जीरो में एक बार प्रिंट हुआ, टू की पावर वन में एक बार प्रिंट हुआ, टू की पावर टू में एक बार प्रिंट हुआ, टू की पावर थ्री में एक बार प्रिंट हुआ, ठीक। और ये यहां पे क्या हो जाएगा, टू की पावर के मान लेता हूं, टू की पावर के में वन बार प्रिंट हुआ। क्लियर है? ऐसे ही चल रहा था, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, अप टू टू की पावर के, क्योंकि दो डबल डबल करके वो बढ़ रहा था। यहां तक सिंपल है। हाँ, अगर मैं आपसे गौर करने के लिए कहूं, जब यहां पे टू टू की पावर थ्री था तो ये चमका कितनी बार प्रिंट हुआ था? चार बार। जब ये टू की पावर टू था कितनी बार प्रिंट हो गया था? तीन बार। यही हुआ था ना, है ना। तो मैं बोल सकता हूं जो भी ये पावर यहां पे आएगी, जो भी पावर यहां पे आएगी उससे एक ज्यादा बार वो प्रिंट हो रहा होगा, ठीक। सिंपल है? हाँ भैया सिंपल है। तो अगर मैं बोलूं जो भी मेरा आंसर आएगा, अगर मैं n इक्वल टू टू की पावर k लिख दूं, ठीक, तो ये वन कितनी बार आए होंगे, जो मेरी k की वैल्यू निकलेगी, मतलब k प्लस वन टाइम जो भी निकलेगा, इतनी बार वन प्रिंट हुआ होगा। सबमिशन तो कर रहा हो, ये थ्री क्या दिखा रहा है, चार बार प्रिंट हुआ है, थ्री प्लस वन फोर, तो टू की पावर के मतलब k plus one, k plus one बार प्रिंट हुआ है। क्लियर है? हाँ। टू की पावर के किसके इक्वल है, एन के इक्वल है। दोनों तरफ लॉग ले लूंगा, लॉग एन लॉग टू, जब लॉग लेता हूं तो के आगे आ जाता है, लॉग टू बच जाता है, ठीक। फिर इसको मैं ऐसा लिख दूंगा, लॉग टू को उधर ले जाऊंगा दूसरी साइड, तो ये बचेगा मेरा log n upon log two, ऐसे, ठीक। अब ये लॉग टू और लॉग एन कैसे रिजॉल्व होंगे, ये ऐसा हो जाएगा लॉग बेस टू एन, ऐसे, ये इसके नीचे चला जाता है। क्लियर है? क्लियर है? हाँ भैया ये क्लियर है। लॉग क्लियर है ना? लॉग क्लियर है ना? हाँ भैया लॉग क्लियर है मुझे। तो मैं इसको ऐसा लिख देता हूं, ये इस केस में चल जाता है। तो अगर मैं फॉर्मूला बोलूं तो मेरे पास ऐसा बचेगा कुछ, प्लस वन, इतनी बार आया है, कांस्टेंट इग्नोर हो जाएगा, आपका आंसर आ गया order of log base n. Simple, जो मुझे चाहिए था वो मुझे मिल गया। तो बताओ ये चमका नहीं चमका, मैंने कैसे करके निकाला? मुझे वन देखना था कि वन कितनी बार आया है, वन कितनी बार आया।
ठीक, क्योंकि वन उतनी बार ही प्रिंट हुआ जितनी बार आया होगा। तो वो कैसे निकालता, मैंने लिखा था one plus one plus one, ये ये मैं करे जा रहा था अप टू वन। मुझे अगर ये पता चल जाता ये कितनी बार आए तो मेरी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाती। तो मैंने यहां पे एक फॉर्मूला बनाया, ये टू की पावर जीरो है, ये टू की पावर वन है, ये टू की पावर टू है, ये टू की पावर थ्री है, अप टू टू की पावर के तक ये जाएगा। क्लियर है? हाँ, मैंने कहा जब ये टू की पावर थ्री था, ठीक है, तो ये वन कितनी बार आए, चार बार आए, तो मतलब ये थ्री से एक ज्यादा, तो वही मैंने कहा के प्लस वन टाइम ये आया होगा। तो ये एन इक्वल टू इसी के बराबर है, टू की पावर के के बराबर। हाँ, तो के को मैंने ऐसे करके निकाल दिया, जब के निकल गया तो मेरा आंसर निकल गया। तो ये प्रोसेस बहुत सिंपल है, इसको आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हैं। कैसे? जब भी आपका वन ऐसा जाए, वन है, फिर वो टू बन गया, फिर उसका डबल फोर हो गया, फिर उसका डबल एट हो गया, सिक्सटीन हो गया, थर्टी टू हो गया, ऐसे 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 करते एन तक पहुंच गया। ठीक, तो इसे कितने स्टेप लगे एन तक पहुंचने में, वो होगा लॉग बेस एन। हमेशा इसको आप याद रख सकते हो। ऐसे आप उल्टे से भी स्टार्ट कर सकते हो कि एन पहला आधा हुआ, आधा हुआ, आधा हुआ, आधा हुआ, आधा हुआ, आधा हुआ और वन तक पहुंच गया। इसमें भी इसको कितना टाइम लगेगा, लॉग बेस एन, सेम रहेगा, सेम रहेगा कि ये भी घट आधा आधा घट के अगर आ रहा है या फिर डबल डबल करके बढ़ रहा है, दोनों में यही आएगा। सेम केस मेरा थ्री के साथ भी हो सकता है कि वन था वो थ्री बना, थ्री बना आपका नाइन, नाइन बना ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन बना आपका eighty one, dash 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 N तक पहुंचा। इसके केस में क्या आएगा आंसर, मेरा अगर आपका लूप ऐसे चल रहा है कि पहले नंबर वन था वो थ्री बन गया, फिर थ्री नाइन बन गया, नाइन ट्वेंटी सेवन बन गया, तो इसके बेस में आपका आ जाएगा जो इसका बेस होगा, ठीक है, ये तीन तीन करके बढ़ रहा था, ये चार चार करके बढ़ेगा तो ये क्लियर है। फॉर्मूला भी बता दिया, शॉर्टकट भी बता दिया, आगे पीछे कैसे चलना वो भी मैंने आपको क्लियर करवा दिया। अब कोई बोले डिराइव करके दिखाओ, वो भी मैं दिखा दूंगा कि one two four eight sixteen thirty two up to N, ऐसे करके आप उसे डिराइव भी कर सकते हैं। क्लियर है? जो थ्री वाले निकले इनको आप खुद से एक बार डिराइव करने की कोशिश करना। यहां पे आप i equal to I into three रखना और फिर अपना फॉर्मूले को कैलकुलेट करने की कोशिश करना, फिर मुझे बताना कि चमका या नहीं चमका। सही है, मुझे सिर्फ ये गिनने है कि कितने स्टेप में ये कंप्लीट हुए हैं, वो स्टेप मुझे यहीं से मिल रहे हैं। तो बताओ मजा आ रहा है? हाँ भैया मजा आ रहा है। अब जो हमारा अगला क्वेश्चन है ये रहा, मैं देख पा रहा हूं आई चल रहा है एन बाई टू से लेके एन तक, आई प्लस प्लस, जे चल रहा है वन से लेके J, J less than equal to N by two, J plus plus, K चल रहा है वन से लेके K less than equal to N, K plus plus, C out चमका। मैंने देखा मेरा इनर लूप मेरे आउटर लूप पे डिपेंड नहीं कर रहा है, के भी डिपेंड नहीं कर रहा है, जे भी किसी आई पे डिपेंड नहीं कर रहा है। तब जब डिपेंड नहीं कर रहा है तो मुझे पता ये कितनी बार चलेगा, एन बाई टू से लेके एन तक कितनी बार चलेगा, एन बाई टू टाइम। ठीक, ये वन से लेके एन बाई टू टाइम चल रहा है, ये भी एन बाई टू टाइम चलेगा, ये वन से लेके एन तक चल रहा है, तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, N by two into N by two into N, आपका निकल गया एन क्यूब, ये आपका आंसर हो गया।
सिंपल, आप वैसे मेथड से भी कर सकते हो। मैंने देखा आउटर लूप पे, सॉरी आउटर लूप पे कोई भी डिपेंड नहीं कर रहा है, कौन, मेरा इनर लूप, ठीक है। मैंने देखा ये आउटर पे कहीं भी डिपेंड नहीं कर रहा है, के में ना कहीं ना कहीं पे आई आ रहा है ना जे आ रहा है, जे में ना तो आई आ रहा है और आई तो बाहर ही है। तीनों का इंडिविजुअल निकालो, आपको आंसर मिल जाएगा। डिपेंडेंसी क्लियर है। अगर यहां पे ऐसा दिया हुआ होता, ऐसे ऐसे, तब मैं डायरेक्ट नहीं लिख सकता, क्योंकि मुझे पता होता कि के किस पे डिपेंड कर रहा है, आई पे डिपेंड करता है, तब नहीं लिख सकता, तब मुझे फॉर्मूला वाइज लिखना पड़ता। क्लियर? हाँ भैया क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, ये अपने पास रहा। अगला मैंने देखा आई चल रहा है एन बाई टू से एन तक, आई प्लस प्लस, जे चल रहा है वन से लेके j less than equal to n, two into j, k चल रहा है वन से लेके k less than equal to n, k equal to two into k. मैंने यहां पे देखा कि कोई भी लूप आउटर लूप पे डिपेंड नहीं कर रहा है, कोई भी नहीं कर रहा है, तो मैं कह सकता हूं ये बाहर वाला एन बाई टू टाइम चलेगा, ठीक। हाँ, ये वाला मैंने अभी देखा, जब मैं ये वाला लूप चलाता हूं तो ये कितने उसमें करेगा, डबल डबल करके चल रहा है, ठीक है। जब डबल डबल करके चल रहा है तो लॉग बेस एन, ये बहुत यूज होगा आपका, ये डबल डबल वाला, ये भी डबल डबल करके उड़ रहा है, इसका भी लॉग बेस, तो इनको मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा ऐसे करके, आंसर आएगा एन, ये ये आपका आंसर हो गया, ये आपका आंसर हो गया। भैया क्या इसमें इनको इग्नोर करने की जरूरत नहीं है? मैंने कहा ये मल्टीप्लीकेशन में, किसमें ही मल्टीप्लीकेशन में, जब एन एन के साथ ऐसे करके मल्टीप्लाई हो रहा है तब इग्नोर नहीं करना, ठीक, इसमें मत कर देना इग्नोर। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है, इस केस में इग्नोर नहीं करना, ठीक। हाँ, अगर n प्लस लॉग एन होता तो मुझे पता है लॉग एन छोटा है एन से, तो ये इग्नोर हो जाता, तब मेरा आंसर एन रहता। लेकिन यहां पे ये मल्टीप्लीकेशन में तो आपको ये लिखना पड़ेगा। क्लियर है? हाँ, क्योंकि वो एक साथ जुड़ रखे हैं। अब अगले पे चलते हैं। अगला मैंने देखा j equal to i equal to one से i less than equal to n, i plus plus, j equal to one से j less than equal to n, j equal to j plus i लिखा हुआ है, सी आउट चमका। सेम काम यहां पे i equal to one से क्या हो रहा है, j क्या करना है, कहां से कहां तक चलेगा, वन से लेके एन तक। अब पहले तो मुझे यह भी कैलकुलेट करना पड़ेगा, आई की जगह में क्या रखा है, वन रखा हुआ है, तो इसमें एक एक करके कोई एलिमेंट ऐड हो रहा होगा, जाहिर सी बात है एक एक करके ऐड हो रहा है, है ना। तो ये कितनी टाइम चलेगा, वन से लेके एन तक ये चलेगा। तो चमका कितनी बार Time print हुआ, एन टाइम्स। ये क्या हो रहा है, ये यही है, j equal to j plus one, j equal to j plus one ये हो जब आई वन था, ठीक। तो वन से लेके एन टाइम प्रिंट होगा। फिर आई इक्वल टू अगर टू हुआ तो जे कहां से कहां तक चलेगा, कितनी बार चलेगा जे बताइए। अब जे दो दो के जंप लेके चल रहा है, दो दो के डबल डबल, जब दो दो के जंप लेके चलेगा तो ये एन बाई टू टाइम ही चलेगा, ठीक है। आइए एन बाई टू टाइम चला तो एन बाई टू टाइम ही प्रिंट होगा।
है ना, दो दो के जंप लेके चल रहा है, पहले एक था, फिर दो का जंप लेके तीन हो गया, फिर तीन का जंप लेके पांच, पांच का सात, ऐसे ऐसे करते हुए एन तक पहुंच गया। तो एन बाई टू बोल सकता हूं उसको, हाँ भैया बोल सकते हो, ठीक। हाँ, फिर I इक्वल टू आपका थ्री हुआ, जे इक्वल टू हो गया आपका, कितनी बार होगा, अब तीन तीन का जंप होगा, तीन तीन का जंप होगा, जब तीन तीन का जंप होगा तो ये एन बाई थ्री टाइम ही चलेगा, है ना, एन बाई थ्री एलिमेंट आएंगे, टू एन बाई थ्री हट जाएंगे, क्योंकि पहले वन आया, तीन का जंप लेके चार, तीन का जंप लेके सात, तीन का जंप लेके दस, ऐसे करते करते एन पे पहुंच जाएगा। तो अगर आप इनको ऐड करोगे, ये वन, ये कितनी बार चले, तो ये आपके एन बाई थ्री आएंगे। सिंपल है, हाँ भैया सिंपल है। इसको हटा दो, इसको लिख देता हूं कितनी बार, एन बाई थ्री टाइम चमका प्रिंट हो जाएगा ये। फिर ऐसे ही चलता रहेगा, I इक्वल टू बन जाएगा कितना, एन, जे कितनी बार प्रिंट होगा, फिर सीधा एन बाई एन हो जाएगा, ठीक है, n by n equal to one, क्योंकि नीचे ही आ रहा था ना, हाँ, तो ये वन टाइम प्रिंट होगा, ऐसे करके मैंने लिख दिया। अगर इनको ऐड करूंगा, n plus n by two plus n by three plus dash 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 one, ऐसी होगा, ऐसी तो होगा, हाँ। अब बताइए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। एक काम कर लेता हूं, इसको लिख देता हूं एन बाई एन, ठीक, एन बाई एन वो भी वन के बराबर हुआ, इनसे एन को कॉमन ले लेता हूं, कॉमन ले लिया, अब मेरे पास क्या बचेगा, one, one by two, one by three up to one by n, ठीक। इनका सम कितना होता है, ये कौन सी सीरीज है, ये को बोलते हैं हार्मोनिक सीरीज। हार्मोनिक सीरीज कौन होती है, जब मेरा डिनोमिनेटर कोई एपी को फॉलो कर रहा हो, ठीक, जब वो एपी को फॉलो करता है, इसका सम आप ये लिख दोगे, लॉग बेस ई आता है इसका सम, ये इसकी Time Complexity हो जाएगी। मल्टीप्लिकेशन में मत हटा देना, जब एडिशन होता है उसमें हटाते हैं, इसमें ये एडेड रहेंगे। ये हार्मोनिक सीरीज आपकी, हार्मोनिक। भैया क्या इतने इतने टफ टफ क्वेश्चन आएंगे क्या आगे भी? मैंने कहा इतने टफ नहीं आएंगे, तीन चार टाइप के क्वेश्चन है, वो सारे मैंने आपको कवर करा दिए हैं कि आप कैसे कैसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके पास क्वेश्चन आ सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने Space Complexity की ओर कि Space Complexity क्या होता है। अब Space Complexity आप वही आप बोलोगे कि जितना स्पेस रिक्वायर्ड होगा मेरे प्रोग्राम को रन करने के लिए। मैंने कहा बात तो सही है इसमें भी, लेकिन ये भी किस पे डिपेंड करेगा, मेरे इनपुट के साइज पे। किस पे? जो मेरा इनपुट का साइज आ रहा है उस पे ही डिपेंड करता है। सेम टोटल वही लॉजिक है इसमें। ये मत सोचना कि भाई कुछ जीबी कुछ ये कुछ वो कितना रिक्वायर्ड होगा। अगर मैं आपको कोई एल्गोरिथम दे दूं और दिखा दूं कि बदी बताओ कि कितना स्पेस लेगा, क्या आप बोल सकते हो ये एक जीबी लेगा, दो जीबी लेगा, चार जीबी लेगा, ठीक। वो किस पे डिपेंड करेगा, मेरे नंबर पे डिपेंड करेगा। करेगा नहीं करेगा? अगर मैं आपको एक लाख नंबर दे दूं स्टोर कराने के लिए तो मेरी स्पेस की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी, है ना। और अगर कम दूं तो मेरी स्पेस की रिक्वायरमेंट घट जाएगी। और ऐसा भी हो सकता है कि वो मेरे एंड पे डिपेंड ही ना करे, जो हमने पहले भी देखा था, ठीक। हाँ भैया, तो सेम लॉजिक यहां पे भी कि यहां पे आप पहले ये मत सोच देना स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी मतलब कि कितने स्पेस रिक्वायर्ड है एमबी जीबी में, नहीं, उससे मतलब नहीं है, वो मेरे इनपुट के साइज पे ही डिपेंड करेगा। ये देखो, as a function of length of input, same definition है, सेम, बस स्पेस इसके अंदर घुस चुका है। क्लियर? हाँ, मैंने कहा इसमें दो चीजें आती हैं, एक आता आपका ऑक्सिलरी स्पेस, इसी को आपको पूछ रहा होगा हमेशा, यही पूछा जाता अधिकतर, और एक आता है मेरा total time, total space complexity, total space complexity, ये दो चीजें रहती हैं। ये क्या है भैया? अब देखो, आप यूजर हो, ठीक है, हाँ, मैंने आपको बोला मैं आपको एक लाख नंबर दे रहा हूं, आपको उनका सम करके दिखाना है, एक लाख नंबर दे रहा हूं। तो मैंने मान लो आपको एक लाख छोड़ो, पहले मैंने आपको बोला मैं आपको हंड्रेड नंबर दे रहा हूं, तो हंड्रेड नंबर मैं किसी चीज में रख के दे रहा हूं ना, एरे वगैरह में, तभी मैं उनका सम वगैरह निकाल पाऊंगा। तो मान लो वो नंबर इसमें है वन टू सेवन फोर, ऐसे ऐसे करते करते ऐसे, ठीक है, ये एरे मुझे गिवन है, ये एरे मुझे गिवन है, ठीक। तो जब मैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकाल रहा हूं, मान लो इसका साइज था एन, इनपुट का साइज था एन, ये एन साइज का ही आपका एरे है, तो ये वाला इसके अंदर इंक्लूड होगा, ऑक्सिलरी स्पेस के अंदर ये वाला इंक्लूड नहीं होगा। ऑक्सिलरी स्पेस कहता है कि जो भी आंसर या फिर जो भी स्पेस मुझे ऑलरेडी इनपुट से मिल रहा है मैं उसको कैलकुलेट नहीं करूंगा, ठीक। उसके अलावा मैं कुछ और भी स्पेस लेता हूं उसके हिसाब से मैं कैलकुलेशन करूंगा। टोटल स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या कहता है? वो कहता है अगर आप इनपुट से भी दे रहे हो मैं उसको भी ऐसा स्पेस ही गिनूंगा। उसने गिना तो ये कहेगा कि एन, आपने एन साइज का मुझे दिया है, और मान लो उसके बाद मैंने कोई भी एरे वगैरह नहीं बनाया अपने उसमें, तो मैं उसके लिए वन, तो ऑर्डर ऑफ एन इसकी क्या हो जाएगी, टोटल स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। मैंने अगर कुछ और स्पेस यूज नहीं किया, कोई और एरे क्रिएट नहीं किया, एन साइज का कुछ भी नहीं किया, तो इसके केस में ये हो जाएगा ऑर्डर ऑफ वन। ऐसे करके भैया एक एग्जांपल से समझा दो। मैंने कहा अभी रुको, मान लो आपको एक एरे गिवन है, ठीक है, एरे गिवन है, ठीक, तो आपको एरे इनपुट में मिल चुका है, तो आपका एरे कुछ ऐसा दिख रहा है।
एन साइज का मैं इसे बोल देता हूं। इसके अंदर एलिमेंट रखे हुए चार छह पांच दो एक ऐसे करके। सिंपल है? हाँ भैया सिंपल है। अब ये मुझे गिवन है, मुझे कहा गया है कि आपको आउटपुट में एक दूसरे एरे को देना है, आउटपुट में दूसरे एरे को देना है इनका स्क्वायर करके, इनका स्क्वायर करके। तो मैं क्या करूंगा उसके लिए, एक ये बनाऊंगा, एक एरे मुझे बनाना पड़ेगा एक्स्ट्रा। तो जो एक्स्ट्रा एरे मैं बना रहा हूं या फिर जो भी एक्स्ट्रा मेमोरी मैं क्रिएट कर रहा हूं वो काउंट होंगे मेरे ऑक्सिलरी में, ठीक है। वो टोटल वाले में भी काउंट होंगे, पर वो ये वाला ऑक्सिलरी में काउंट होगा ही होगा, ठीक। तो मान लो मैंने ऐसे करके एक एक्स्ट्रा बना दिया जो एन साइज का ही है, इसका स्क्वायर ऐसे कर दिया 36 25 4 1, ठीक। जब मुझे ऑक्सिलरी स्पेस की बात करेगा वैसे ही कैलकुलेट होगा। ये कितने साइज का है, एन साइज का, ठीक, ये इंक्लूड नहीं होगा, लेकिन टोटल वाले में ये भी इंक्लूड होगा एन साइज जो तुमने एक्स्ट्रा लिया और जो गिवन था वो भी इंक्लूड होगा। तो ये टू एन, तो ये हो जाएगा ऑर्डर ऑफ एन, ये हो जाएगा ऑर्डर ऑफ एन, दोनों ऑर्डर ऑफ एन है। मैक्सिमम आप जब भी कोडिंग राउंड देख रहे होगे वहां पे लिखा रहेगा ऑक्सिलरी स्पेस और टोटल Time complexity. समझ आया? हाँ। एक और प्रोग्राम, अगर मैं आपको ऐसा कुछ दूं कि फॉर इंटीजर स्पेस कौन कौन ले रहा है, i इक्वल टू वन से i लेस देन एन मुझे इनपुट में मिला था, i plus plus C out i। बताओ इस प्रोग्राम में किस किसने स्पेस लिया होगा, किस किसने लिया होगा? एक तो मेरे आई ने लिया होगा, क्योंकि जब मैंने इसको क्रिएट किया इसने कुछ स्पेस लिया होगा, है ना। कितना स्पेस लिया होगा, कुछ कांस्टेंट स्पेस लिया होगा, एक ही वेरिएबल है। उसके अलावा उसके अलावा किसी और ने लिया है, ये एन जो मुझे इनपुट में गिवन था। तो ऑक्सिलरी में तो सिर्फ ये वाला ऐड होगा, ये वन, और टोटल वाले में क्या ऐड होगा, जो इनपुट में भी गिवन था ये वाला नंबर वन, और किस किसने, ये वाला, तो ये भी ऑर्डर ऑफ वन आएगा और ये भी ऑर्डर ऑफ वन आएगा। भैया इस एन का आपने वन क्यों लिया, इसका आपने एन क्यों लिया? मैंने कहा वो नंबर है, और नंबर कितनी स्पेस लेगा, कुछ कांस्टेंट स्पेस ही लेगा, चार बाइट, आठ बाइट, बारह बाइट, ऐसी तो लेगा, है ना। हाँ, तो मैं Space Complexity में अगर आप ऐसा भी करते हो कि आप तीन इंटीजर बना रहे हो, इंटीजर ए बी और सी, ठीक है, आपने इनपुट में ऐसा करके ले लिया यूजर से, ठीक। फिर मान लो आपने फ्यूचर में, अब आपको क्या करना है, डी के अंदर आपने ये कराया A plus B divided by two, और सी के अंदर आपने ये कराया A plus C divided by two, ये काम आपने कराया।
ठीक, तो ऑक्सिलरी के अंदर कौन कौन इंक्लूड होंगे? ये तो मेरे को गिवन वाले थे क्योंकि मैं इनपुट को ले रहा हूं, ये तो इंक्लूड नहीं होंगे। सिर्फ मैंने एक ये क्रिएट किया है, ये क्रिएट किया है, इसके लिए भी वन, इसके लिए भी वन, तो वन प्लस वन टू होता है, तो ऑक्सिलरी स्पेस आपका ऑर्डर ऑफ वन रहेगा। इसमें क्या क्या इंक्लूड होंगे टोटल में? ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, पांचों इंक्लूड हुए, ऑर्डर ऑफ फाइव मतलब ऑर्डर ऑफ वन। ऐसे करेंगे। क्लियर है कि कितना स्पेस आप ले रहे हैं अपने प्रोग्राम में। जो भी आप इंटीजर वगैरह कुछ भी बनाते हैं, ए बी सी डी, ठीक, बना दिया, वो ऑर्डर ऑफ वन ही आपका लेने वाले हैं। जो मेजर आपका आएगा जब आप एरे वगैरह खुद क्रिएट कर रहे हैं, वो ज्यादा मेमोरी लेगा। अब लास्ट में इसको देख लेते हैं अपन लोग, ठीक। मेरे पास ऐसे करके ये Time Complexity दी हुई है, ठीक, एन फैक्टोरियल टू की पावर एन, तो सबसे वर्स्ट ये होगी, सबसे वर्स्ट ये होगी, सबसे बेकार, ठीक है, और सबसे बेस्ट ये होगी, ठीक है, ये इसी ऑर्डर में अरेंज है, वर्स्ट से बेस्ट की ओर, ठीक है। सबसे कम टाइम ये लेगी, उससे कम, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद। क्लियर है? हाँ भैया यार, पर अगर मुझे अगर फ्यूचर में अगर पूछा जाए कि एन फैक्टोरियल टू की पावर एन, मुझे तो याद नहीं रहेगा ना, क्या मुझे डायग्राम याद करने की जरूरत है? मैंने कहा नहीं है। मैंने कहा आप ऐसे करके नंबर को लिखना, आपको पता चल जाएगा कौन बड़ा है कौन छोटा है। एन फैक्टोरियल इधर लिख दो और टू की पावर एन इधर लिख दो, ठीक, ठीक है, हाँ भैया ठीक है। अब मुझे पता कैसे चलेगा कि इनमें से बड़ा कौन है? अभी तो आपने बता दिया ऐसे करके, तो मैंने कहा एक काम करना, आपको यहां पे ना कोई बड़ी वैल्यू रख देना, बड़ी वैल्यू, ठीक, बड़ी वैल्यू के लिए जो बड़ा आंसर देगा वो बड़ा होगा, ठीक। अब वो आप कैसे निकाल सकते हैं? एक काम करना, पहले n इक्वल टू वन रखो तो ये टू बना, ठीक है, फिर n इक्वल टू टू रखा तो ये कितना बन जाएगा, टू का स्क्वायर फोर, फिर n इक्वल टू थ्री रखा ये सिक्स बन गया, ये कितना बन गया एट, फिर n इक्वल टू फोर रखा ये ट्वेंटी फोर बन गया, ये कितना हुआ सिक्सटीन। अब ये आगे ही बढ़ता जाएगा क्योंकि ये हो रहा है, अब ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई होगा फाइव से, ये मल्टीप्लाई होगा टू से, तो ये हमेशा बड़ा ही आएगा, इसलिए मैं ऐसे करके कैलकुलेट कर सकता हूं। आप छोटी वैल्यू से रखना शुरू करो, यहीं पे डिसीजन मत दे देना दो चार वैल्यू देख के, थोड़ा आगे थोड़ा आगे बढ़ के, क्योंकि मैं किसके लिए तैयार रहता हूं, वर्स्ट केस के लिए, जब मेरा नंबर बहुत बड़ा हो तो वर्स्ट केस में, इसलिए एन फैक्टोरियल ऊपर है। अगर आपको क्वेश्चन में कभी भी ऐसा लगे कि n square log n log n ऐसा करके दे रखा है, एन स्क्वायर रूट एन और लॉग एन ऐसा करके कुछ दे रखा है, आपको पता नहीं चल रहा कौन बड़ा है, तो सेम काम आपको यहां पे भी करना पड़ेगा। सेम काम, मुझे पता है एन स्क्वायर एन स्क्वायर यहां सेम है, log n log n same है, मुझे देखना है इनमें से बड़ा कौन है, तो वो भी आप यहां से निकाल सकते हैं। यहां पे मुझे दिख रहा है कि मेरा लॉग एन छोटा है और रूट एन बड़ा है, सेम काम आप यहां पे भी करेंगे ऐसे।
सेम काम, एक एक करके वैल्यू रखो और देखो कि जैसे जैसे वैल्यू बड़ी हो रही है कौन आगे भाग रहा है, कौन आगे भाग रहा है, तो कुछ टाइम बाद आपको आंसर मिल जाएगा आपका। ऐसी हमें पैटर्न पकड़ने पड़ते हैं। तो I think आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, समझ आया होगा कि Time Complexity, Space Complexity क्या होती है, और अगर मुझे चूज करना हो कि कौन सा एल्गोरिथम बेस्ट है तो मैं इस टेबल या चार्ट के हेल्प से चूज कर सकता हूं। जो कम टाइम ले रहा होगा किस पे डिपेंड करके, इस पे, उसके हिसाब से मैं अपने आंसर को ले रहा हूं। अब कई बार आपके पास ऐसा होगा कि दो क्वेश्चन होंगे, एक की Time Complexity बढ़िया दूसरे से, लेकिन पहले वाले की Space Complexity बेकार है दूसरे वाले से। तो उस केस में क्या करेंगे? तो भाई इसको छोड़ते हैं हम फ्यूचर के लिए, जब हमारे पास इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे होंगे। समझे? हाँ भैया समझ गया। तो यार I hope आपको ये वीडियो देख के काफी मजा आया होगा, आपको समझा होगा कि कैसे ये चीजें काम कर रही हैं, क्या Time Complexity, क्या Space Complexity होती है, उनके बिहाइंड इंट्यूशन क्या थी, क्यों हम उन्हें सेकंड में कैलकुलेट नहीं करते, क्यों मैं Space Complexity को एमबीजीबी में कैलकुलेट नहीं करता। क्लियर है? क्लियर है। तो भैया मिलता हूं आपको किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।